गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। मैं Sudeep Kumar Shrivastava आज आपके सामने बायोटेक्नोलॉजी सीरीज लेकर के उपस्थित हुआ हूं। बायोटेक्नोलॉजी सीरीज का आज हमारा पहला लेक्चर है। इसमें हम लोग आज Genetically Modified Organism की बात करेंगे, जी एम ऑर्गेनिज्म जिसको जी एम ओ शॉर्ट में कहते हैं। तो ये किस प्रकार से हमको हमारे हेल्थ में, हमारे एग्रीकल्चर में, हमारे इन्वायरमेंट में कैसे हमको लाभ देते हैं, इनको कैसा किस कैसे इसको बनाया जाता है, इसकी डिफिनीशन क्या होती है और साथ ही साथ इसके प्रोस एंड कॉन्स क्या हैं, यानी कि कौन कौन से इसके हानि और कौन कौन से इसके लाभ हैं, मेरिट और डीमेरिट इनके क्या हैं, इस पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक जी एम ओ। सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सभी लोगों का इंडिया के सबसे बड़े ई लर्निंग प्लेटफॉर्म Unacademy पर स्वागत है। यहाँ पर आपको top educators, quality content, great great learning experience आपको यहाँ पर मिलता है। जो लोग अनअकैडमी का ऐप अभी तक डाउनलोड नहीं किए हैं वो इसको जल्दी से डाउनलोड कर लें, जिससे कि उनको daily live class, live test quiz, structure course और अनलिमिटेड एसेस आपको मिलना यहाँ पर स्टार्ट हो जाए। साथ ही मेरा यहाँ पर टेलीग्राम लिंक और मेरा अनअकैडमी ऐप का प्रोफाइल लिंक दिया हुआ है, इससे आप जुड़ सकते हैं और मेरे आने वाले लेक्चर्स के बारे में, मेरे ऑनलाइन क्लास के बारे में, पी डी एफ के बारे में आपको यहाँ से जानकारी मिल जाएगी और आपको यहाँ से चीज़ें जो है वो अपडेशन आपका होता रहेगा मेरे क्लास के बारे में, तो इसको आप लोग ज्वाइन कर लें। साथ ही साथ आपको यहाँ पर टॉप एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलता है और यहाँ पर पंद्रह हज़ार पाँच सौ उन्नीस जो है U P S C C S E के कोर्स हैं जो आप सब्सक्राइब करा सकते हो। उसमें polity, governance, I R, history, current affair, geography, optional course, Indian economy, science and technology, environmental and ecology, सारी चीज़ें यहाँ पर आपका practice practice and strategy, N C E R T summary, art and culture और आंसर राइटिंग कोर्स, ये सारा कुछ जो है ऐप पर उपस्थित है। यहाँ पर डेली क्लास चलती है, इसको आप सब्सक्राइब करा करके अपना पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं।
साथ ही साथ यहाँ पर आपको दो तरह के कोर्स प्रोवाइड किए जाते हैं, एक आपका प्लस कोर्स है और एक आपका आइकॉनिक कोर्स है। प्लस कोर्स की अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर, तो ये आपका बारह महीने का और चौबीस महीने का कोर्स है। इसमें आपको बारह महीने का कोर्स जो है फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ का है। यहाँ पर अगर आप मेरा referral code S S zero one use करते हो तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और ये thirty nine thousand six hundred का हो जाएगा। और अगर आप दो हज़ार बाईस या तेईस में एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो उसके लिए आप तैयारी कर सकते हैं दो, दो साल के लिए। इसकी fees sixty four thousand rupees है। मेरा रेफरल कोड अगर आप यूज़ करते हैं एस एस जीरो वन तो आपको यहाँ पर भी टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और सत्तावन हज़ार छः सौ रुपये का आपका ये फीस पड़ेगा after ten percent discount. Iconic course जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स हो जाता है क्योंकि यहाँ पर आपको एक पर्सनल कोच प्रोवाइड किया जाता है जो यूपीएससी में अच्छे नंबर लेकर के मेंस और रिटर्न में लेके आया हुआ होगा या क्वालिफाई होगा, जो आपको हर स्टेप पे आपकी तैयारी कराएगा। वो चाहे प्रीलिम्स लेवल पर हो, द हिंदू कैसे पढ़ना है, एनसीईआरटी के नोट्स कैसे बनाने हैं, टाइम टेबल आपका कैसे होना चाहिए, करंट अफेयर आपको कैसे पढ़ना चाहिए, साथ में मेंस के आंसर और राइटिंग आपको कराएगा, एस्से के बारे में आपको बताएगा, ऑप्शनल सब्जेक्ट के कैसे नोट्स बनाने हैं, कैसे उसकी आंसर राइटिंग करनी है, ये सारा कुछ आपको वो बताएगा। साथ में daily mains question answer practice आपको कराई जाएगी, स्टडी प्लानर आपको दिया जाएगा और पर्सनलाइज्ड फीडबैक आपका डेली होता रहेगा। ये फीस जो है बारह महीने की, एक साल की सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़ है। मेरा referral code S S zero one अगर आप यूज़ करके लेते हैं तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और सत्तावन हज़ार छः सौ रुपये की आपकी फीस हो जाएगी। और अगर आप दो साल का लेते हैं, ट्वेंटी फोर मंथ का, यानी कि बाईस तेईस में अगर आपको एग्जाम देना है तो इसकी fees ninety nine thousand rupees है। अगर आप रेफरल कोड यूज़ करते हो एस एस जीरो वन तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट हो जाएगा, eighty nine thousand one hundred का पड़ेगा ये। तो ये थी कुछ जानकारी। अब हम लोग अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करेंगे। टॉपिक आज का है जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। सभी लोगों ने आपने पढ़ा होगा कि जी एम ओ के बारे में पढ़ा होगा, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। डायग्राम को देख करके आपको समझ में आ गया होगा कि ये किस चीज की बात कर रहा है कि जो चीज नेचर में नहीं है, जो चीज नेचर ने हमको नहीं दी है, उस चीज को हम प्राप्त करें एक जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा और उसका हम बेनिफिट ले अपने एग्रीकल्चर के फील्ड में, अपने मेडिकल के फील्ड में और अपने इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन के फील्ड में, अगर उसको हम किस प्रकार से यूटिलाइज कर सकते हैं। तो इसमें हम लोग जेनेटिक लेवल पर जा करके, यानी कि मॉलिक्यूलर लेवल पर जा करके हम जीन्स को परिवर्तन करके एक नई वैरायटी उत्पन्न कर लेते हैं, वो चाहे जीव की हो, चाहे वो प्लांट की हो, या चाहे वो कोई एनिमल की हो, या चाहे किसी बैक्टीरिया की हो। यानी कि किसी भी जीव के जीनोम में जीन को परिवर्तन करके उनमें नए लक्षण ला दिए जाएं जो पहले नेचर में नहीं थे और वो मनुष्य के लिए कहीं ना कहीं से बेनिफिशियल हों। तो इस प्रकार के जो जीव बनाए जाएंगे वो क्या कहलाएंगे, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कहलाएंगे, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कहलाएंगे। और इस प्रकार के जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको बनाने के लिए हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग का यूज करते हैं और उसके लिए जो हम लोग ये यूज करते हैं टर्म, उसका नाम है recombinant D N A technology, R D T. और इसके द्वारा जो हम डी एन ए बनाते हैं, जो हमको इंसर्ट कराना होता है, उसका नाम है आर डी एन ए, यानी कि रिकॉम्बिनेंट डी एन ए इसको कहा जाता है। तो आज हम इसी को आपको पढ़ाएंगे एग्जैक्टली जीएम क्रॉप्स होते क्या हैं और वे किस प्रकार से इसको बनाए जाते हैं। तो जैसे जैसे ह्यूमन बीइंग जैसे जैसे ह्यूमन बीइंग साइंस और टेक्नोलॉजी में एडवांस होता जा रहा है, वो नई नई चीज़ों को खोजने का प्रयास करता है और अपने बेनिफिशियल के लिए नई नई चीज़ों को वो इन्वेंट करना चाहता है, उसको बनाना चाहता है। सपोज कर कीजिए, जैसे अभी आप टमाटर उगाते हैं, जैसे मान लो किसान टमाटर उगाते हैं और टमाटर जो होता है वो एक हफ्ते में या चार दिन में, पाँच दिन में क्या हो जाता है, खराब हो जाता है रखे रखे, और उसको बाजार तक ले जाने में, स्टोर करने में वो टमाटर क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। अब वैज्ञानिक ये सोचते हैं कि टमाटर इस प्रकार का टमाटर बना दिया जाए, ऐसे टमाटर उगे जो कई दिनों तक यानी कि महीनों तक वो क्या हो, खराब ना हो, वो ऐसे के ऐसे बने रहें। अब नेचर में तो ऐसा पॉसिबल है नहीं कि हम टमाटर को ऐसे रख सकते हैं कई दिनों तक, एक महीने तक। तो वैज्ञानिक क्या करते हैं कि उस टमाटर में ये खोजते हैं, उस टमाटर का क्या करते हैं, जीन खोजते हैं, यानी कि उसका जो आनुवांशिक पदार्थ होता है उसका अध्ययन करते हैं, आनुवांशिक पदार्थ का अध्ययन करते हैं और ये खोज के निकाल लेते हैं कि इसके आनुवांशिक पदार्थ में कौन सा ऐसा जीन है जो इसको जल्दी सड़ाने के लिए जिम्मेदार है, कौन सा जीन है जो उसके जल्दी सड़ाने के लिए जिम्मेदार है। जैसे मान लीजिए जीन टेन हम मान लेते हैं, ये इस टमाटर को जल्दी खराब होने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि ये जीन क्या करता है, एक विशेष प्रकार का एंजाइम बनाता है और वो एंजाइम क्या करता है, टमाटर को जल्दी खराब कर देता है। अब वैज्ञानिक क्या करेंगे कि इस जीन को निकाल करके वहां पर एक ऐसी जीन इंसर्ट कर देंगे जो टमाटर को जल्दी खराब करने के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। अब टमाटर जो बनेगा, जो उगेगा, जो पेड़ में टमाटर लगेगा, वो लंबे समय तक खराब नहीं होगा। तो इस प्रकार का जो टमाटर बन गया उससे कई फायदे हो गए। एक तो किसानों को फायदा होगा। किसानों को फायदा क्या होगा कि उनको जो है अब खराब होने के समय डर नहीं रहेगा, तो वो अगर नहीं बिकेगा तो अपने घर में वो लंबे समय तक रख सकते हैं। दूसरा, कोई जो खरीद के ले गए, जैसे होटल में खरीद के ले गए, घर में खरीद के ले गए, तो उससे क्या हो जाएगा कि वो भी लंबे समय तक टमाटर को रख सकते हैं, खराब नहीं होगा। तीसरा क्या होगा कि उससे आय बढ़ेगी, यानी कि वो टमाटर क्या होंगे, पहले की अपेक्षा क्या होंगे, महंगे होंगे। तो इस प्रकार से दूसरी एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, जैसे आपने सुना होगा बीटी कॉटन का नाम सुना होगा, बीटी कपास का नाम सुना होगा। तो एग्जैक्टली हुआ क्या कि बीटी कपास में क्या होता है कि एक कीड़ा लगता है। बीटी कपास में क्या होता है, एक कीड़ा लगता है और वो कीड़ा क्या करता है कि कपास के को नष्ट कर देता है, कपास को नष्ट कर देता है। तो वैज्ञानिकों ने सोचा कि कुछ ऐसा किया जाए कि वो कीड़ा इसमें लगे ही ना। तो उसके लिए क्या करेंगे, उस पर हम इंसेक्टिसाइड डालेंगे, उस पर हम क्या करेंगे, उस पौधों पे क्या डालेंगे, कीटनाशक का यूज करेंगे। लेकिन कीटनाशक की अपनी अलग समस्या होती है। क्या होती है, एक तो ये बहुत महंगे होते हैं, दूसरे क्या होते हैं कीटनाशक, ये जो होते हैं ये हमारे जो है वो कीट जो होते हैं धीरे धीरे क्या हो जाते हैं, अपने आप को क्या कर लेते हैं, रजिस्ट कर लेते हैं। यानी कि लगातार कीटनाशक का उपयोग करने के बाद भी कीड़े जो है इसको अपने आप को एक तरह रजिस्ट कर लेते हैं और उसके बाद ये कीड़े मरते नहीं हैं, तो एक समस्या उत्पन्न हो जाती है। तीसरी चीज क्या होती है कि कीटनाशक का उपयोग करने से जो है वो पौधे खराब भी हो सकते हैं, मुरझा सकते हैं, मर सकते हैं। तो वैज्ञानिकों ने क्या सोचा कि कुछ ऐसी तकनीक लाई जाए जिससे क्या हो कि पौधे खुद ही ऐसा केमिकल निकालें, पौधे खुद ही ऐसा केमिकल निकालें कि अगर कीट उनके पास आए तो कीट अपने आप क्या हो, मर जाएं। तो वैज्ञानिकों ने क्या किया, एक बैक्टीरिया की खोज की। वैज्ञानिकों ने क्या किया, एक बैक्टीरिया की खोज की और उस बैक्टीरिया का क्या नाम रखा, बीटी था उसका नाम। ये एक मृदा में पाया जाने वाला बैक्टीरिया होता है, मृदा में पाया जाने वाला बैक्टीरिया होता है जिसको हम लोग कहते हैं बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस कहा जाता है। क्या कहते हैं, बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस कहा जाता है। इसको आप ध्यान रखिएगा, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, बेसिलस बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस, ये बैक्टीरिया का नाम है। बेसिलस का हम लोग बी ले लेते हैं और थ्यूरिनजेनेसिस का हम लोग क्या ले लेते हैं, टी ले लेते हैं, और इसका नाम क्या रख देते हैं, बीटी रख देते हैं। और बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस जो होता है वो एक प्रकार का आपका बैक्टीरिया होता है, इसको आपको ध्यान रखना होगा। और ये बैक्टीरिया जो होता है इसमें एक जीन पाई जाती है, इसमें क्या पाई जाती है, एक जीन पाई जाती है, जिस जीन का क्या नाम है, क्राई जीन नाम है, C R Y, cry one gene कहते हैं या क्राई टू जीन होता है। ये ये इसमें जीन होती है जो एक विशेष प्रकार का रसायन का स्राव करती है, निर्माण करती है। और ये रसायन क्या करता है कि एक कीट जो होता है, एक कीट जो होता है उसको हम लोग अमेरिकी बॉलवॉर्म कहते हैं या सुंडी कपास कहते हैं। एक सुंडी कपास होता है, कीट होता है जो इस पर लगता है। जैसे सुंडी कपास आता है और इस रसायन को खाता है, इसका जो स्टमक है, जो इसकी इंटेस्टाइन है, वो डैमेज हो जाती है और ये मर जाता है। तो अब वैज्ञानिकों ने जब समझ लिया कि अगर ये रसायन अपने आप पौधे निकालें तो ये कपास के पौधों को हम बचा सकते हैं। तो उसके लिए क्या किया इन्होंने कि कपास के डी एन ए में, कपास के डी एन ए में इस बैक्टीरिया के डी एन ए को जोड़ दिया, उस डी एन ए उस उस जीन को जोड़ दिया जो जीन जो है इस प्रकार के रसायन का निर्माण कर रही थी। अब इसको क्या करेंगे कि बैक्टीरिया के डी एन ए में क्या कर, इसमें कपास के डी एन ए में क्या किया, बैक्टीरिया के डी एन ए को जोड़ दिया। अब ये जो बैक्टीरिया का जीन क्राई वन जोड़ दिया है, अब जब हमारा डी एन ए यानी कि जो प्लांट का डी एन ए, बैक्टीरिया का डी एन ए जब रेप्लिकेशन करेगा और प्रोटीन बनाएगा तो क्राई से भी क्या होगा, प्रोटीन यानी कि रसायन बनेगा। और जब रसायन बनेगा और इसके पास जो सुंडी कपास यानी कि मालवर्म आएगा तो इसको खा करके नष्ट कर देता है। तो इस प्रकार से देखा गया कि बेसिलस थुरिंजिनेसिस बैक्टीरिया का जो क्राई वन जीन होता है वो क्या करता है, सुंडी कपास के कीटों को मार देता है। यानी कि बी टी जो होता है एक प्रकार से क्या हो गया, इंसेक्टिसाइड हो गया, यानी कि कीटों को कीटों को नष्ट करने वाला एक प्रकार क्या हो गया, बैक्टीरिया हो गया। यानी कि अगर हम चाहते हैं कि हमारे फसल में कीट न लगे, इंसेक्ट न लगे, तो उसको हम लोग को क्या करना होगा, जेनेटिकली मॉडिफाइड बनाना पड़ेगा जिससे कि उसमें कीट न लगे। एक एग्जाम्पल और समझिए, जैसे मान लीजिए कि आप खेती वहां कर रहे हैं जहां पर हमेशा सूखा पड़ता है, हमेशा सूखे वाले एरिया में आप खेती कर रहे हैं और वहां पे फसल जो होती है प्रॉपर नहीं होती है, जितना उत्पादन होना चाहिए उतना कृषि उत्पादन वहां पर नहीं हो रहा है। तो आप वैज्ञानिक क्या करते हैं, वहां पर ये चीज देखेंगे कि अगर हम ऐसी कोई वैरायटी ढूंढ लें या ऐसा कोई चीज ढूंढ लें जिससे क्या हो कि वो कम खेती में अधिक उत्पादन देना शुरू कर दे। तो वैज्ञानिकों ने क्या किया वहां पर, वैज्ञानिकों ने वहां पर क्या किया कि एक ऐसे जीन की खोज कर ली कि ये जीन जो है ये कम पानी में भी जो है वो उत्पादन अधिक कर देता है। तो ऐसा क्या किया उन्होंने, उस जीन को क्या कर दिया, उस फसल में डाल दिया। और उस फसल में डालने के बाद क्या हो गया कि अब वो ड्रॉट रेजिस्टेंट हो जाता है, यानी कि सूखे वाले क्षेत्र में भी उत्पादन बढ़िया हो जाता है। यानी कि कुल मिलाकर के बात अगर आपसे पूछी जाए तो एक बेहतर हो सकता है कि गुणवत्ता बढ़ाने के लिए, अगर हमको फसल की गुणवत्ता बढ़ानी है, अगर फसल की हमको उत्पादकता बढ़ानी है, अगर हमको फसल की उत्पादकता बढ़ानी है, अगर फसल की हमको पोषक तत्वों की मात्रा को बढ़ाना है, फसल में अगर हमको पोषक तत्वों की मात्रा को बढ़ाना है, फसल में पोषक तत्वों की मात्रा को बढ़ाना है, अगर हमको कीट प्रतिरोधी बनाना है पौधों को, कीटों पौधों को कीट प्रतिरोधी बनाना है, अगर हमको कीटों को शुष्क शुष्क रोधी बनाना है, शुष्क रोधी बनाना है, अगर हमको कीटों को क्या करना है कि इसमें जो उत, क्या कहेंगे उसको, फूलों का खिलना, फूलों का खिलना जो है उसको हमको देर तक करना है, या हमको क्या करना है, सड़ने से बचाना है, सड़ने से बचाना है। तो इन सब चीजों को करने के लिए हम क्या करते हैं, एक नई तकनीक उत्पन्न करते हैं। उसमें क्या करते हैं, अलग अलग गुणवत्ता वाली जीनों को अलग अलग पौधों में हम क्या कर देते हैं, इंसर्ट करा देते हैं। उससे जो फसल बनती है या इस प्रकार के जो जीव बनते हैं वो जो होते हैं वो जेनेटिकली मॉडिफाइड जीव कहलाते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्या कहलाते हैं, ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं। दूसरी चीज, मानव के उपचार के लिए, मानव के उपचार के लिए कई प्रकार के जेनेटिकली मॉडिफाइड जो है वो रिकॉम्बिनेंट डी एन ए टेक्नोलॉजी के थ्रू जो है वो कई प्रकार के औषधियां बनाई गई हैं जो काफी चर्चा में है और काफी यूटिलाइज हो रही हैं। जैसे recombinant human insulin, recombinant human insulin का निर्माण किया गया है। यानी कि इंसुलिन क्या किया गया कि जो मनुष्य के शरीर में इंसुलिन बनाने के लिए जो जीन जिम्मेदार होता है उस जीन को हमने क्या किया, बैक्टीरिया के जीनोम में इंसर्ट करा देते हैं। और जब वो बैक्टीरिया को फिर हम लोग क्या करते हैं, बड़े लेवल पर फर्मेंटर में क्या करते हैं, वहां पर उसको कल्चर कराते हैं और उससे बहुत अधिक मात्रा में हमको इंसुलिन मिल जाती है। वो इंसुलिन मनुष्य से निकालने में, जीवों से निकालने में जितनी मात्रा हमको निकलती थी उससे कहीं लाख गुना ज्यादा मात्रा हमको इंसुलिन की मिलती है। तो रिकॉम्बिनेंट ह्यूमन इंसुलिन हम लोग जी एम आप बना लेते हैं हम लोग रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी से। दूसरा recombinant human growth hormone, recombinant human growth hormone, growth hormone हम इसका निर्माण करते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, सोमैटो सोमैटोट्रोपिन, सोमैटोट्रोपिन जो होता है ये ग्रोथ हार्मोन होता है, वृद्धि हार्मोन होता है। ये हार्मोन जो होता है इसको हम डी एन ए को इंसर्ट करके बैक्टीरिया में बना लेते हैं। जैसे मान लीजिए कुछ एथलीट्स हैं जो इसका कभी-कभी क्या करते हैं, मिसयूज भी कर लेते हैं, तो उस पर भी बैन लगाया जा सक लगाया गया है इस चीज़ पर, इसको आपको ध्यान रखना होगा। तीसरी चीज हम लोगों ने जो बनाई है वो है recombinant blood clotting factor. Recombinant blood clotting factor, blood clotting factor तेरह होते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा बायोलॉजी में। ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर थर्टीन होते हैं, तो ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर एट जो है उसका निर्माण किया गया है रिकॉम्बिनेंट डी एन ए टेक्नोलॉजी के द्वारा। अगली चीज रिकॉम्बिनेंट हेपेटाइटिस बी वैक्सीन का निर्माण किया गया है। Recombinant hepatitis recombinant hepatitis B vaccine का निर्माण इसी तकनीक से किया गया है। गोल्डन राइस का निर्माण इसी से किया गया है। जो गोल्डन राइस गोल्डन राइस में जो होता है वो आपका याद रखिएगा विटामिन ए, बीटा कैरोटीन की मात्रा इसमें ज्यादा होती है, बीटा कैरोटीन की मात्रा को इस बढ़ा दिया जाता है, तो गोल्डन राइस का इसमें निर्माण किया जाता है इस तरीके से। और बहुत सारे जो फसलें हैं उनका निर्माण किया गया है, बहुत सारी फसलें हैं उनका निर्माण किया गया है। हर्बिसाइड हर्बिसाइड और इंसेक्टिसाइड का निर्माण इसी तकनीक से किया जाता है। हर्बिसाइड और इंसेक्टिसाइड का, यानी कि जो कीटनाशी होते हैं और शाकनाशी जो होते हैं, इंसेक्ट रेजिस्टेंट क्रॉप का निर्माण किया गया है। हर्बिसाइड और इंसेक्ट रेजिस्टेंट क्रॉप का निर्माण किया जा रहा है। जैसे आप देखेंगे कि आपका कपास हो गया, आपका मक्का हो गया, आपके बैंगन हो गए, बहुत तरह के लगभग पच्चीस प्रकार की वैरायटी जो है उगाई गई है इसमें। इसको आपको ध्यान में रखना है। तो ये चीज आपको समझनी है कि किस प्रकार से जो है वो इसका निर्माण होता है और कैसे कैसे ये जो है वो काम करते हैं आपका जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। इसी प्रकार से हम देखते हैं इसी प्रकार से हम देखते हैं कि जैसे मान लो कि जंतुओं का भी हम लोग निर्माण करते हैं इसी तकनीक से, उसको भी हम लोग देखेंगे। से यहाँ पे टॉप जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड के हमने यहाँ पे नाम लिखे हैं जो आपसे एग्जाम में पूछ लेता है। मक्का जो है, कॉर्न, मक्के का सबसे ज्यादा जो है दुनिया में दुनिया में सबसे ज्यादा जो जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप उगाया जा रहा है वो मक्का है। अमेरिका में, यू एस ए में सबसे ज्यादा उगाया जाता है। सोया का निर्माण किया गया है, जेनेटिकली मॉडिफाइड सोया का निर्माण किया जा रहा है।
जेनेटिकली मॉडिफाइड सोया का निर्माण किया जा रहा है। कपास का, भारत में कपास ही एक ऐसा उत्पादन है जिसको जी एम क्रॉप के रूप में किया जा रहा है। बाकी अभी भारत में किसी भी क्रॉप को, जी एम क्रॉप को मान्यता नहीं मिली है। भारत में जो मान्यता देता है genetically genetic engineering appraisal committee के द्वारा जो है मान्यता मिलती है। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्राइजल कमेटी ने अभी तक केवल भारत में कपास के उत्पादन को मान्यता दी है और किसी को भी मान्यता नहीं दी है। पपाया कई प्रकार के जो है जी एम पपाया बनाए जा रहे हैं, गोल्डन राइस बनाया जा रहा है, कनोला रेप सीड का निर्माण किया गया है, पोटैटो बनाए गए हैं जी एम क्रॉप के द्वारा, टमाटर बनाए गए हैं। सबसे पहला जो बनाया गया था अमेरिका में, सबसे पहला फ्लेवर सेवर टमाटर याद रखिएगा, सबसे पहला जी एम क्रॉप जिसका कॉमर्शियल उत्पादन अमेरिका में शुरू किया गया था उसका नाम था Flavr Savr tomato. Flavr Savr tomato, ध्यान रखिएगा। सबसे पहला जो उत्पादन किया गया था, जो कॉमर्शियल उत्पादन किया गया है अमेरिका में जी एम क्रॉप का, उसका नाम क्या है? Flavr Savr tomato. Dairy product का निर्माण किया जा रहा है और मटर का निर्माण किया गया है। तो इस प्रकार के जो टेन जो है बहुत कॉमर्शियल जो यूटिलाइज किए जा रहे हैं आपके जी एम क्रॉप, उनके नाम यहाँ पर आपको दिया गया है। तो फ्लेवर सेवर टमाटो जो है वो सबसे पहला उपयोग किया जाने वाला कॉमर्शियल रूप से उपयोग किया जाने वाला क्रॉप था। और सबसे ज्यादा जो उत्पादन हो रहा है वो किसका हो रहा है? कॉर्न का हो रहा है। इंडिया में अभी तक केवल कॉटन का उत्पादन हुआ है, बाकी पर अभी बैन है। भारत की अगर हम बात करते हैं, भारत की अगर हम बात करते हैं, ध्यान रखिएगा, भारत में कॉटन का उत्पादन तो हो रहा है, लेकिन अभी बहुत सारी जो फसलें हैं वो अभी परीक्षण की श्रेणी में हैं। तो वो जो टेस्ट की श्रेणी में जो हैं उनसे आपसे पूछ सकता है कि कौन कौन से फसलें ऐसी हैं भारत में जो अभी टेस्टिंग की श्रेणी में हैं। तो चावल याद रखिएगा, राइस अभी टेस्टिंग में है, वीट अभी टेस्टिंग में है, गेहूं अभी टेस्टिंग में है, ओकरा, ओकरा मतलब भिंडी, ओकरा मतलब भिंडी अभी क्या है, टेस्टिंग में है, इसको आप ध्यान रखिएगा। प्याज, अनियन, अनियन अभी टेस्टिंग में है, इसको आपको ध्यान रखना है। मूंगफली, ग्राउंडनट, ग्राउंडनट अभी टेस्टिंग में है, इसको ध्यान रखिएगा। ग्राउंडनट अभी टेस्टिंग में है भारत में, ग्राउंडनट टेस्टिंग में है। बैम्बू टेस्टिंग में भी है, बैम्बू भारत में बैम्बू का टेस्टिंग किया जा रहा है, जी एम टेस्टिंग किया जा रहा है। टोमेटो का भी भारत में अभी टेस्टिंग किया जा रहा है। अमेरिका में काफी मात्रा में इसका उत्पादन हो रहा है, लेकिन भारत में भी क्या है, ये अप्राइजल कमेटी के द्वारा अप्रूव नहीं किया गया। टोमेटो हो गया, सेब का टेस्टिंग हो रही है भारत में, एप्पल की टेस्टिंग हो रही है जी एम क्रॉप के रूप में, खीरा का हो रहा है, कुकुम्बर का, कुकुम्बर की टेस्टिंग हो रही है भारत में, इसको आप ध्यान रखिए। रागी जो होता है, जो आपके मिलेट्स होते हैं, जो जो मोटे अनाज होते हैं, उनका टेस्टिंग हो रहा है। अरबी जो होती है, अरबी जो सब्जी बनती है उसकी टेस्टिंग हो रही है। और आपका सनफ्लावर की टेस्टिंग हो रही है, सनफ्लावर की टेस्टिंग हो रही है भारत में जी एम की। काली मिर्च की हो रही है, ब्लैक पीपर, ब्लैक पीपर की टेस्टिंग हो रही है, इसको आपको ध्यान रखना है। सोयाबीन की टेस्टिंग हो रही है भारत में। सोयाबीन दुनिया में सबसे नंबर दो पर है, कॉर्न के बाद, मक्के के बाद सबसे ज्यादा जो उत्पादन हो रहा है जी एम क्रॉप का वो आपका कौन सा है, सोयाबीन है। उसको नंबर वन पे कॉर्न है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद आपका पी मटर का कर हो रहा है। भारत में पपाया का भी हो रहा है, पपाया का भी टेस्टिंग हो रही है। इलायची का हो रहा है, कॉर्डमम, कॉर्डमम पे टेस्टिंग हो रही है, इसको आपको ध्यान रखना है। कैरेट पे, गाजर पे आपकी टेस्टिंग हो रही है, इसको ध्यान रखना है। बनाना पे टेस्टिंग हो रही है भारत में, इस पे आपको ध्यान रखना है। और टोबैको पे भारत में टेस्टिंग हो रही है, टोबैको पर टेस्टिंग हो रही है। आपका ऑरेंज पे टेस्टिंग हो रही है, ऑरेंज पे टेस्टिंग हो रही है भारत में। और पोटैटो पे हो रही है। तो ये आप ध्यान रखिए, भारत में अभी इन सब चीजों पे क्या हो रही है, टेस्टिंग में है। ब्रिंजल को यूज किया गया था लेकिन फिर वहां से उसको हटा दिया गया। अब भारत में जो है बैगन का उत्पादन नहीं हो रहा है, ध्यान रखिएगा। भारत में कुछ समय के लिए बैगन का किया गया था, अब भारत में बैगन को बैन कर दिया गया। भारत में कुछ समय के लिए बैगन को किया गया था, लेकिन अब वर्तमान में बैगन को क्या कर दिया गया है, बैन कर दिया गया है, इसको ध्यान रखिएगा। एक्चुअली बैगन में क्या किया गया था, बीटी बैगन जो था, बीटी ब्रिंजल जो था, इसको जो है वो एक इंसेक्ट होता है लेपिडो लेपिडोटेरॉन लेपिडोटेरॉन इंसेक्ट के अगेंस्ट जो है इसको क्या किया गया था, रजिस्टर किया गया था ब्रिंजल फ्रूट में। और इसमें जो है इसको सूट बोरर और फ्रूट बोरर जो है वो दो तरह के जो है वहां पर ब्रिंजल फ्रूट जो है वहां पर उगते थे। तो इसके लिए जो है वो बाद में क्या पाया गया कि ये जो है genetical genetic engineering appraisal committee ने क्या कहा कि ये जो है वो सही नहीं है, इसका बुरा असर पड़ सकता है मानव के शरीर पर, इसलिए इसको जो है वो बैन कर दिया गया। इसलिए भारत में अभी तक केवल एक ही फसल जो है वो जी एम क्रॉप के द्वारा उत्पादन की जा रही है, वो कौन सी है, वो आपकी कॉटन है, इसको आपको ध्यान रखना होगा। तो इसके बाद हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि एनिमल की अगर हम बात करते हैं कि कौन कौन से एनिमल का उत्पादन यहाँ पर किया गया है, कौन कौन से एनिमल का उत्पादन यहाँ पर किया गया है, तो एनिमल जो है वहां पर एक तो सबसे पहले जो है वो चूहे का, सबसे पहला जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है, एनिमल है, वो कौन सा है, वो चूहा है। सबसे पहले चूहे का उत्पादन किया गया था जी एम के द्वारा।
उसके बाद मुर्गी का किया गया है, गाय का किया गया है, मछली का किया गया है, सुअर का किया गया है, खरगोश का किया गया है, भेड़ का किया गया है और बकरी का किया गया है। Good morning, good morning. तो आप ध्यान रखिएगा, सबसे पहला जो जी एम ऑर्गेनिज्म एनिमल है वो कौन सा है? वो माउस है, चूहा है, ध्यान रखिएगा। सब और सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जी एम ऑर्गेनिज्म जो बनाए गए हैं वो चूहे ही हैं, क्योंकि जितने भी रिसर्च होते हैं, जितने भी टेस्ट होते हैं, कोई भी बीमारी का जो रिसर्च होती है वो चूहे से स्टार्ट किया जाता है, क्योंकि चूहे की जो एनाटॉमी होती है वो मनुष्य की एनाटॉमी से कहीं ना कहीं मेल खाती है। इसलिए सारे रिसर्च जो है, चाहे वो कैंसर का हो, चाहे वो जिस प्रकार की बीमारी का हो, सबका टेस्ट जो है वो माइस पर किया जाता है। और माइस में पहले क्या कर देते हैं, उस प्रकार के रोग को उत्पन्न करने वाले जीन को इंसर्ट किया जाता है, तो उससे एक नए प्रकार का चूहा बनाया जाता है, फिर उस पर एक्सपेरिमेंट किया जाता है। इसीलिए सबसे ज्यादा जो जी एम ऑर्गेनिज्म में एनिमल की अगर बात की जाए तो वो चूहे का निर्माण किया गया है। चिकन का किया गया है, cow, fish, pig, rabbit, sheep और गोट, इन सब का निर्माण जो है वो किया गया है। आपने इसको पढ़ा भी होगा। इसके बाद यहाँ पर अगर हम ध्यान देते हैं कि जो आपका डॉली नामक भैंस का निर्माण किया गया था, डॉली नामक भैंस भेड़ का निर्माण आपने किया होगा, है ना, ये आपने पढ़ा होगा, उसका निर्माण किया गया था। तो उन्नीस सौ सत्तानवे में नाइनटीन नाइंटी सेवन में डॉली नामक भेड़ का निर्माण किया गया था। और इसके बाद ये जो है वो चौबीस फरवरी, याद रखिएगा, चौबीस फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को डॉली नामक भेड़ का जन्म हुआ था। लेकिन किसी वजह से इसको निमोनिया हो जाता है और निमोनिया होने के कारण क्या हो जाता है कि इसकी मृत्यु भी जल्दी हो गई थी। इसके बाद आप ध्यान रखेंगे कि एन डी आर आई, आपने सुना होगा N D R I ninety six में है, एक बार चेक कर लीजिएगा आप, है ना, हमने तो नाइन्टी सेवन पढ़ा था, एक बार आप चेक कर लीजिएगा, एक बार आप चेक कर लीजिएगा, है ना। एन डी आर आई जो है डेयरी, नेशनल डेयरी अनुसंधान संस्थान जो है, इसने जो है नाइनटीन नाइंटी एट में नाइनटीन नाइंटी एट में इसने जो है एक प्रकार की पहली बार जो है वो भैंस का क्लोन बनाया था, जो जी एम के द्वारा बना गया था। पहली बार जो भैंस का निर्माण किया गया था, इसको आपको ध्यान रखेगा। इसके बाद कई प्रकार की, प्रथम भैंस, प्रथम भैंस नाम रखा गया था। गरिमा भैंस है ना, गरिमा भैंस का नाम सुना होगा, गरिमा जो है बनाई गई थी। समरूप भैंस दो हज़ार नौ में समरूप भैंस का निर्माण किया गया था। सच गौरव, सच गौरव हरियाणा में जो है वो उसका सच डेयरी फार्म में सच गौरव पहली बार असमिया नस्ल की भैंस के बच्चे का जो है वो और मुर्रा भैंस के गर्भ से पैदा किया गया था। इसको अपूर्व नाम रखिएगा। दीपासा, दीपासा का नाम सुना होगा आप लोगों ने। दीपासा एन डी आर आई करनाल ने विलुप्त हो, होने के कगार पर पहुंच गए। ये छत्तीसगढ़ का जो पशु वन है, छत्तीसगढ़ का जो राजकीय पशु वन होता है उस वो जो है अब इंडेंजर्ड में पहुंच गया है। उसका जो है वो जेनेटिकली मॉडिफाइड करके गाइड बुक में दे रखा है। गाइड बुक बेटा मत पढ़ो, है ना, कोई एथलेटिक बुक से पढ़ोगे तो आपको सत्तानवे मिलेगा। आप नब्बे इसको अच्छे बुक से पढ़ेंगे तो सत्तानवे आपको मिल जाएगा, है ना। चौ मैंने डेट आपको लिख दी चौबीस फरवरी सत्तानवे, तो इससे ज्यादा ऑथेंटिक अब क्या बताएं आपको, है ना। चौबीस फरवरी सत्तानवे मैंने लिख दिया है, बाकी आप वहां पे देख सकते हैं। तो दीपासा क्या है, छत्तीसगढ़ का जो राजकीय पशु है उसका जो है जेनेटिकली मॉडिफाइड के द्वारा इसका निर्माण किया गया था। इसके बाद गरिमा फर्स्ट और श्रेष्ठ नाम के जो है दो भैंस के बछड़ों का निर्माण किया गया था। गरिमा फर्स्ट और श्रेष्ठ, है ना, गरिमा सेकंड, गरिमा फर्स्ट, इनका निर्माण किया गया था। तो ये सब जो है वो करके धीरे धीरे इनका विकास किया गया। तो जंतुओं का यानी कि अगर आप देखें तो जी एम क्रॉप में, जी एम ऑर्गेनिज्म में जंतु भी शामिल, जंतुओं का निर्माण हम लोग करते हैं, पादप का निर्माण करते हैं और जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया का भी निर्माण करते हैं। इनके जो वास्तविक जो डी एन ए होते हैं, जो वास्तविक जीन है, एग्जैक्टली हर जीव का जो डी एन ए है, जो जीनोम है, वो क्या होता है, वो स्पेसिफिक होता है, अलग अलग होता है। अगर उसके हम प्राकृतिक जीनोम में से कुछ काट छाट करके कुछ ऐसे जीनोम, ऐसे जीन को डाल दें जो उनके नेचुरली उनमें नहीं पाए जाते हैं, उस प्रकार से बने हुए जीव को हम लोग क्या कह देते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कह देते हैं। भारत में एक संस्था है genetic engineering appraisal committee, G E A C. ये जो है पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, ministry of environment, forest and climate change ministry के अंतर्गत ये कार्य करती है। उन्नीस सौ नवासी के अनुसार ये पर्यावरणीय दृष्टिकोण से अनुसंधान और औद्योगिक उत्पादन में बड़े पैमाने पर खतरनाक सूक्ष्मजीवों और उनके पुनः संयोजन रिकॉम्बिनेंट के बड़े पैमाने पर उपयोग होने वाली गतिविधियों के मूल्यांकन के लिए जिम्मेदार है। यानी किस प्रकार के जेनेटिक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप का निर्माण किया जाएगा, किस प्रकार के ट्रांसजेनिक एनिमल का निर्माण किया जाएगा, किस प्रकार के ट्रांसजेनिक पौधों का निर्माण किया जाएगा, उनसे क्या नुकसान हो सकता है, उनसे क्या लाभ होंगे, इन सब की स्टडी करने के बाद यही जो है वो जब मान्यता देता है कि आप इसका यूज कर सकते हो, तभी कोई कंपनी, कोई इंस्टीट्यूट, कोई संस्था जो है वो उसका निर्माण कर सकती है। ये समिति जो है प्रायोगिक क्षेत्र के परीक्षणों सहित आनुवांशिक रूप से इंजीनियरिंग, जेनेटिकली मॉडिफाइड इंजीनियरिंग जो होती है जीवों और उत्पादों की जारी से संबंधित प्रस्तावों के मूल्यांकन के लिए भी जिम्मेदार है। यानी किस जेनेटिकली मॉडिफाइड जीव का उत्पादन करना है, किसको रिलीज करना है, इसके लिए भी जो है genetic apprise engineering appraisal committee जिम्मेदार है। तो ये एग्जाम में आपसे कई बार पूछा गया है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्राइजल कमेटी किसके अंतर्गत काम करती है, तो ये आप ध्यान रखिएगा Ministry of Environment, Forest and Climate Change के अंतर्गत काम करती है। उन्नीस सौ नवासी से लगातार काम कर रही है और ये जो है समिति ये डिसाइड करती है कि कौन से जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म का भारत में निर्माण होगा, उसका उत्पादन होगा, उसकी बिक्री होगी और उसका कॉमर्शियल यूटिलाइजेशन होगा। इस आधार पे इसने अभी तक केवल कॉटन को एक अधिकार दिया है, कपास को, कि उसको हम लोग उत्पादन कर सकते हैं। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। अभी तक लगभग अड़तीस उत्पाद जो है इसने बनाए हैं, अड़तीस उत्पादों को मान्यता दी है। इनमें से दस जो सबसे इंपॉर्टेंट हैं, एक तो human insulin appraisal, genetic engineering appraisal committee के द्वारा जिन जिन चीजों को मान्यता दी गई है, एक तो ह्यूमन इंसुलिन हो गया, ये डायबिटीज के लिए होता है। इरिथ्रोपोइटिन ट्रीटमेंट ऑफ एनीमिया के लिए होता है। Hepatitis B vaccine second class है क्या, नहीं बेटा फर्स्ट क्लास है। Hepatitis B vaccine, recombinant surface antigen based immunization against hepatitis B, hepatitis B के अगेंस्ट जो रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन बनी है उसका निर्माण किया गया है, उसको अप्राइजल कमेटी ने अप्रूव कर दिया है। ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन को अप्रूव किया हुआ है। इंटरल्यूकिन टू जो रीनल सेल कार्सिनोमा होता है उसको अप्रूव किया हुआ है। Granulocyte colony stimulating factor, chemotherapy induced neuro neutropenia के लिए इसको अप्राइज अप्रूवल दिया हुआ है। ग्रेनुलोसाइट मैक्रोफेज कॉलोनी इसको अप्रूवल दिया हुआ है। इंटरफेरॉन टू अल्फा को अप्रूवल दिया हुआ है। इंटरफेरॉन टू बीटा को अप्रूवल दिया हुआ है और इंटरफेरॉन गामा को। तो इंटरफेरॉन इंटरफेरॉन अल्फा, बीटा और गामा, इन तीनों को इसने क्या किया, अप्रूवल दिया है। तो एग्जाम में पूछेगा कि genetically genetic engineering appraisal committee ने इनमें से किसको अप्रूवल दिया हुआ है, तो ये एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछेगा। ये ह्यूमन बीइंग में जो रोग उत्पन्न होते हैं उनके अगेंस्ट जो है बनाई गई जेनेटिकली मॉडिफाइड क्या है ये मेडिसिन हैं। वहीं पर अगर आप देखेंगे अप्रूव्ड कमर्शियल प्रोडक्ट जो है उसमें जो अप्रूव्ड किया गया है ये अप्रूव्ड कमर्शियल प्रोडक्ट है जो अमेरिका में यानी कि दुनिया में जो इसको उगाया जा रहा है उसमें जो है वो हर्बिसाइड टॉलरेंस है सोयाबीन। ऐसा सोयाबीन उगाया गया है जिसमें क्या होगा कि कोई भी घास फूस जो है उस खेत में नहीं उगेगी। जैसे कोई घास फूस उगेगी सोयाबीन से एक केमिकल निकलेगा और उसको क्या कर देगा, नष्ट कर देगा। तो सोयाबीन जो जी एम सोयाबीन है वो किस लिए बनाई गई है, वो हर्बिसाइड टॉलरेंस है, यानी हर्बिसाइड को टॉलरेंस कर देगी। इसमें जो है ग्लाइफोसेट हर्बिसाइड जो है वो टॉलरेंस किया गया है। तो ये कुछ केमिकली है। इसमें एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसिन्स स्ट्रेन को शामिल किया गया है। यहाँ देखिएगा एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसिन को शामिल जीन को डाला गया है, जिससे जो है ये क्या हो गया, हर्बिसाइड टॉलरेंस हो गया है। कॉर्न मक्का जो उगाया गया है, जी एम मक्का जो है वो इंसेक्ट रेजिस्टेंस है। जी एम मक्का जो है वो कीट के प्रति विरोधी बनाया गया है, अपने आप ये यहाँ पर इसमें कीट नहीं लगेंगे। इसमें जो है बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस बी टी कॉटन का सॉरी बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस बी टी जो है cry one A B gene को इंसर्ट किया गया है। ये जीन क्या करेगा, एक प्रकार का प्रोटीन निकालेगा और वो प्रोटीन क्या करेगा, उसके ऊपर जो कीट आएंगे उनको मार देगा। तो मक्का जो बनाया गया है वो कैसा है, वो इंसेक्ट रेजिस्टेंस है। और सोयाबीन कैसा है, हर्बिसाइड टॉलरेंस है। और एक कैनोला, कैनोला मतलब क्या हो गया आपका, मैंने अभी बताया था अभी आपको, कैनोला कहाँ पे था, ये देखिए रेप सीड जो होता है, इसके जो तेल जो निकलता है रेप सीड से, कैनोला जो आपका बनाया गया है वो आपका अल्टर्ड फैटी एसिड कॉम्पोजिशन, इसका जो इसमें जो तेल में जो फैट होता है उसके फैटी एसिड के कॉम्पोजिशन को अल्टर कर दिया गया है। इसमें हाई लॉरिएट लेवल जो है आ गया है। और वो इसमें क्या किया गया, अम्बिलुरेलिया कैलिफोर्निका नामक पौधे का जो है इसमें क्या डाला गया है, जीन डाला गया है। अम्बिली अम्बिल्यू अम्बिल्यूलेरिया कैलिफोर्निका नामक पौधे का इसमें क्या किया गया है, जीन डाला गया है, जो इसको अल्टर कर दिया है फैटी एसिड को। और प्लम को बनाया गया है वायरस रेजिस्टेंस बना दिया गया है। इसमें जो है वो प्लम पॉक्स वायरस को डाला के जीन्स को इसमें डाल दिया गया है। तो इस प्रकार से सोयाबीन कैसा हो गया, हर्बिसाइड टॉलरेंस हो गया। मक्का कैसा हो गया, इंसेक्ट रेजिस्टेंस हो गया। कैनोला रेप सीड कैसा हो गया, अल्टर्ड फैटी एसिड कंपोजिशन का हो गया। प्लम क्या हो गया, वायरस रेजिस्टेंस हो गया। तो इस प्रकार से भी आपसे question. Product still in development, बहुत सारी चीजें जो है अभी डेवलपमेंट में है, जैसे राइस, राइस जो है वो विटामिन इनरिचमेंट किया जा रहा है। इसमें तीन जीन आप जो है डाले गए हैं बीटा कैरोटीन के, जो विटामिन ई का क्या होता है, प्रीकर्सर होता है। अब ऐसा चावल जो होगा उसमें खाने से अपने आप विटामिन ए मिल जाएगा, अलग से विटामिन ए लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। टोबैको वैक्सीन के निर्माण में किया गया है। हेपेटाइटिस बी वायरस का जो सरफेस एंटीजन होता है उसको ट्रांसजेनिक टोबैको में इंड्यूस कर दिया गया है। अब जो लोग तंबाकू खाएंगे तो उनमें क्या हो जाएगा, हेपेटाइटिस वैक्सीन का। हाँ बेटा, एक दिन पहले तो फिजिक्स की फिजिक्स की क्लास जो होती है वो सैटरडे सैटरडे फ्राइडे फ्राइडे होती है, सॉरी सैटरडे को मेरी क्लास जो होती है वो फिजिक्स की होगी, सैटरडे को फिजिक्स की होती है, फ्राइडे को जो होती है वो आपकी ज्योग्राफी की होती है, फ्राइडे को ज्योग्राफी की होती है, सैटरडे को फिजिक्स की होती है, संडे को छुट्टी रहती है, मंडे से और थर्सडे तक जो होता है ये आपका जो है वो आपकी चलेगी साइंस एंड टेक्नोलॉजी। आप टाइम टेबल मैं नोट कर दे रहा हूँ, इसको आप कहीं पे नोट कर लीजिए, मैं यहाँ पे नोट कर देता हूँ। Monday to Thursday, Monday to Thursday जो होता है ये आपकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी चलती है। Monday to Saturday sorry Thursday, Monday to Thursday चलती है आपकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी, और आपकी फ्राइडे को चलती है आपकी ज्योग्राफी, और सैटरडे को जो है वो आपका चलता है ज्योग्राफी कह सकते हैं इसको, इसको इकोलॉजी इन्वायरमेंट भी कह सकते हैं। और सैटरडे को जो होता है वो आपकी चलती है N C E R T physics, N C E R T physics चलती है। और ये सभी की जो टाइमिंग है वो नाइन थर्टी ए एम होती है। सभी की टाइमिंग क्या है, नाइन थर्टी। और संडे को जो है वो आपकी क्या होती है, हॉलीडे होती है, यानी कि छुट्टी होती है। ये आप टाइम टेबल नोट कर लीजिएगा, ये आपकी ये आपका टाइम टेबल है, ठीक है, इसको आप नोट कर लीजिएगा।
मंडे से थर्सडे तक जो आपकी होती है, मैं बार फिर से लिख दे रहा हूं यहाँ पर, मंडे टू थर्सडे जो होती है आपकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी होती है। फ्राइडे को जो होती है आपकी जियोग्राफी या इकोलॉजी और इन्वायरमेंट होती है। सैटरडे को जो होती है आपकी एन सी ई आर टी फिजिक्स होती है। और संडे को आपकी क्या होती है, छुट्टी होती है। ये ध्यान रखिएगा, ये आपका शेड्यूल है, इसको आप कहीं नोट कर लीजिए। अब हम लोग बात करते हैं आनुवांशिक रूप से संशोधित जी एम। अब हमको यहाँ पर लिखा मिलेगा आपको, इसको हम एक एक लाइन को आपको समझाएंगे। आनुवांशिक रूप से संशोधित जीव और जी एम खाद्य पदार्थ क्या होते हैं। तो जीव चाहे वो प्लांट हो, जीव चाहे वो प्लांट हो, चाहे कोई जंतु हो या कोई सूक्ष्म जीव हो, इनका जो आनुवांशिक जो इनका जेनेटिक रूप जो होता है उसको मॉडिफाई कर दिया जाता है, यानी कि उसके जीन में अल्ट्रेशन करके जो नए जीवों का निर्माण किया जाता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, जी एम ओ कहा जाता है। एक लाइन में अगर समझे तो, यानी किसी भी जीव के जीन को अल्टर करके एक नया जीव बना दिया जाए तो नए जो अल्टर्ड डी एन ए जो जी, जीव जीव बना हुआ है उसी को हम लोग जी एम ओ कहते हैं। वो कोई पौधा हो सकता है, जैसे बी टी कॉटन क्या हो गया, बी टी कॉटन क्या हो गया आपका, एक प्रकार से का ट्रांसजेनिक माइस क्या हो गया, जी एम ओ हो गया, है ना। तो इसको आप ध्यान रखिएगा। अब इसमें एक नाम से इसको और जाना जाता है। अगर हम किसी दूसरे प्रजाति का या किसी दूसरे जीव के डी एन ए को या जीन को हम इसमें इंसर्ट कर देते हैं, तो एक हम विदेशी जीन लेके आते हैं और उसको एक दूसरे जीव में डाल देते हैं। तो विदेशी जीव को जब किसी फॉरेन डी एन ए को जब डाला जाता है, उससे जो जीव बनता है उसको हम लोग ट्रांसजेनिक कहते हैं। उसको क्या कह सकते हैं, ट्रांसजेनिक। ट्रांस का मतलब होता है परा, यानी कि बाहर से आया हुआ, और जेनिक मतलब जीन, तो पराजीनी कहते हैं इसको, पराजीनी जीव।
तो पराजीव जीनी कुछ और कुछ नहीं है, वो जीएमओ ही होता है, जेनेटिकली मॉडिफाइड है। अगर किसी दूसरे जीन जीन को इंसर्ट कर दिया गया है तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, पराजीनी जीव कहेंगे। और अगर दूसरे जीव का डीएनए डाल दिया गया है या दूसरे का नहीं डाला गया है, उसी के जीन को अल्टर कर दिया गया है, तो दोनों प्रकार से अगर बनाया गया तो वो दोनों जीएमओ में आते हैं। तो सभी ट्रांसजेनिक जीव जो होते हैं वो पराजेनिक होते हैं। सभी ट्रांसजेनिक जीन क्या होते हैं बेटा, सभी ट्रांसजेनिक जीव जो होते हैं, all transgenic organism, all transgenic plant and organism, कोई भी ट्रांसजेनिक प्लांट है या एनिमल है, वो सभी क्या होते हैं, जीएमओ में आते हैं। But all G M O are not transgenic, लेकिन सभी जीएमओ क्या हो जाते हैं, ट्रांसजेनिक नहीं होते हैं। ट्रांसजेनिक तभी कहेंगे जब दूसरे बाहर किसी जीव का, किसी दूसरे जीव का जीन किसी दूसरे जीव में डाला जाए, तो उस प्रकार से बने जीव को हम लोग ट्रांसजेनिक कहेंगे और वो जीएमओ हो जाएगा, क्योंकि हमने क्या किया है, हमने उसका जेनेटिकली मॉडिफाई कर दिया गया है। और अगर उ, उसी जीव के डीएनए में अगर अल्टर कर दिया गया है, यानी कि उसी डीएनए को चेंज कर दिया गया है, यानी कि कुछ हिस्सा काट करके अलग कर दिया जाए या उसी डीएनए को कुछ सीक्वेंसिंग और जोड़ दी जाए जिसमें किसी दूसरे जीव का डीएनए न लाया गया हो, तो उसको भी क्या कह देते हैं, जीएमओ कह देते हैं। उसके भी करेक्टर में परिवर्तन आ जाता है, नेचुरली जो डीएनए होता है उसमें चेंज हो जाता है। तो याद रखिए, एक लाइन में याद रखिएगा, all transgenic plant and animal are G M O but all G M O are not transgenic. इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। आनुवांशिक सामग्री को बदल दिया जाता है, जेनेटिक मटेरियल को इस तरह से बदल दिया जाता है जिस प्रकार से प्राकृतिक रूप से संभोग या प्राकृतिक संयोग उनका नहीं हो सकता है। जैसे एक बैक्टीरिया का डीएनए अपने आप कपास के पौधे में नहीं इंसर्ट हो सकता, एक बैक्टीरिया का डीएनए टमाटर के अंदर नहीं जा सकता, एक बैक्टीरिया का डीएनए मानव के जीनोम में अपने आप नहीं जा सकता। उसको करने के लिए हमको क्या करना होगा, टेक्निकल चीजें यूज करनी होंगी, एक विधि अपनानी पड़ेगी, उस प्रकार से होगा। इसीलिए उसको हम लोग क्या कह देते हैं, ऐसी तकनीक, ऐसी टेक्निक जिसके द्वारा हम एक जीन को दूसरे जीव के जीन से जोड़ते हैं, उसको कहा जाता है जैव तकनीकी, जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं। क्या कहते हैं उसको, जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं।
और जेनेटिक इंजीनियरिंग में वह प्रोसेस जिसके द्वारा ये किया जाता है उसको हम लोग कह देते हैं recombinant D N A technology, R D T कहा जाता है, रिकॉम्बिनेंट डी एन ए टेक्नोलॉजी कह देते हैं। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में वह तकनीक जिसके द्वारा किसी दूसरे जीव के जीन को किसी दूसरे जीव के अनुवांशिक पदार्थ में डी एन ए में इंसर्ट कराया जाए उसको कहा जाता है रिकॉम्बिनेंट डी एन ए टेक्नोलॉजी। और उसके द्वारा जो बनेगा जीन या डी एन ए उसको रिकॉम्बिनेंट डी एन ए कहा जाता है। और ये तकनीकी जो होती है, जैव तकनीकी जो होती है, जेनेटिक इंजीनियरिंग का एक हिस्सा होता है। ये चयनित व्यक्तिगत जीन को एक जीव से गैर संबंधित प्रजातियों के बीच भी दूसरे में स्थानांतरित किया जा सकता है, यानी कि जिसमें आपस में कोई रिलेशन नहीं है उसमें भी एक जीव के जीन को दूसरे जीव के जीन से जोड़ा जा सकता है। ये संभव किससे हो पाता है? ये संभव हो पाता है रिकॉम्बिनेंट डी एन ए टेक्नोलॉजी के द्वारा, यानी कि आर डी टी के द्वारा ये संभव हो पाता है। जी एम जीवों से उत्पन्न या उपयोग किए जाने वाले खाद्य पदार्थों को अक्सर जी एम खाद्य पदार्थ के रूप में जाना जाता है। अगर कोई ऐसा हम फूड प्रोडक्ट बनाते हैं जिसमें हमने जी एम ऑर्गेनिज्म का यूज किया है तो उसको जी एम फूड प्रोडक्ट कहा जाता है, जी एम खाद्य पदार्थ कहेंगे उसको। दूसरी चीज, अगर एक तरह से इसको समझा जाए आपको तो आप ऐसे समझ सकते हैं इसको कि ऐसे जीव जिसका जीन प्रयोगशाला में इंजीनियर किया गया हो, यानी कि इंजीनियरिंग कर दी गई हो, काट छाट कर दी गई हो, ऐसा जीव जिसका जिसके जीन को प्रयोगशाला में काट छाट दिया गया हो, यानी कि उसके साथ इंजीनियरिंग कर दी गई हो, उस प्रकार से बने जीव को हम लोग क्या कह देते हैं, जी एम ओ कह देते हैं। ऐसा इसलिए करते हैं कि उसमें जो वांछित जो शारीरिक लक्षण हैं, उसके अंदर जो डिजायर्ड फिजिकल जो कैरेक्टर्स हैं या डिजायर्ड जो बायोलॉजिकल प्रोडक्ट हैं कि पीढ़ी की अभिव्यक्ति का पक्ष ले सके, यानी कि उसको हम नए तरीके से उसका उत्पादन कर सकें। जी एम ओ का जो मेन जो आजकल एप्लीकेशन हो रहा है वो पारंपरिक पशुधन उत्पादन जो होते हैं, जो पारंपरिक रूप से आप देखेंगे कि जो गाय भैंस की जो हमारे जो कैटल्स होते हैं, यानी कि जो आपकी हस्बेंड्रीज होती हैं, उसमें उत्पादन के लिए, फसल की खेती के लिए, यहाँ तक कि पालतू प्रजनन के लिए जो वंशावली का जो उत्पादन है, जो पिडिग्री का जो उत्पादन हो रहा है, उसमें हम चाहते हैं कि नए नए प्रकार के बेहतर तरीके के चीजों को हम निर्माण करें। हम एक ऐसा बैल चाहते हैं जो बहुत ही क्या हष्ट-पुष्ट हो, हम एक ऐसी गाय चाहते हैं जो बहुत ज्यादा दूध देने वाली हो। तो इस प्रकार की तकनीक को हम करके ऐसा करने में संभव इसको हम कर पाए हैं।
आनुवांशिक संशोधन में रिकॉम्बिनेंट जीन टेक्नोलॉजी को उन जीवों के उत्पादन के लिए नियोजित किया जाता है जिनके जीनोम को आणविक स्तर पर ठीक से बदल दिया जाता है। यानी कि उनका जो हर जीव का जो जीनोम होता है उसको हम लोग मॉलिक्यूलर लेवल पर जाकर के सही कर देते हैं। उसके जीनोम को हम लोग मॉलिक्यूलर लेवल पर जाकर के सही कर देते हैं। इस प्रकार से इसको हम लोग G M O genetically modified organism कहते हैं। आमतौर पर जीवों के असंबंधित प्रजातियों से जीन को शामिल करने से पारंपरिक चयनात्मक प्रजनन के माध्यम से आसानी से इसको प्राप्त कर सकते हैं। अगली चीज ध्यान रखिएगा कि आनुवांशिक रूप से संशोधित जीव जो होते हैं, यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, वैज्ञानिक तरीकों का उपयोग करके इसका निर्माण किया जाता है। इसमें रिकॉम्बिनेंट डी एन ए टेक्नोलॉजी और रिप्रोडक्टिव क्लोनिंग को शामिल किया जाता है। तो दो तकनीक इसमें मिल करके इसको हम निर्माण करते हैं। एक रिप्रोडक्टिव क्लोनिंग का, क्लोनिंग कैसे करते हैं? किसी भी जो एग होता है उसके नाभिक से न्यूक्लियस को क्लोन करने के लिए व्यक्ति की एक कोशिका निकाल ली जाती है। और एक जो मेजबान अंडा, मेजबान मतलब होता है जिसका बनाना होता है, जिस जीव जिसका जीव बनाना है उसका अंडा ले लेते हैं और उसको एनक्लोज्ड साइटोप्लाज्म में डाल दिया जाता है। एनक्लोज्ड साइटोप्लाज्म क्या होता है कि अंडे का एक ऐसा ऐसा सेल होता है एक का जिसमें से उसका नाभिक हटा दिया गया हो। जैसे मान लीजिए ये आपका एक सेल है, इसमें न्यूक्लियस है, ये एग है मान लीजिए, इस एग में ये सेल है, ये पूरा ये न्यूक्लियस है। अगर इसके न्यूक्लियस को हटा दिया जाए और इसका केवल खाली जो सेल रखा जाए तो इसको इनक्लोज्ड सेल कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? ई न्यूक्लिएटेड ए न्यूक्लिएटेड साइटोप्लाज्म कहा जाता है इसको। इसी का उपयोग किया जाता है आपका क्लोनिंग में। तो जब हम लोग क्लोनिंग पढ़ेंगे तो वहां पर आपको अच्छे से बताएंगे कि क्लोनिंग कैसे की जाती है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत गुड मॉर्निंग आप लोगों का। इस प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप जो भी जनरेशन उत्पन्न होता है वो आनुवांशिक रूप से दाता व्यक्ति के समान होता है, यानी कि डोनर के समान हमेशा होगा। जैसे मान लीजिए कि हम चाहते हैं कि एक हमको आ, ऐसी भैंस चाहिए जो बहुत ज्यादा दूध देने में माहिर हो, तो उसमें हम क्या करेंगे कि जैसे मान लो कि उसका हमको क्लोन बनाना है, तो हम क्या करेंगे, उसका हम क्या ले लेंगे, सेल एग ले लेंगे।
फिर उस एग का हम क्या कर लेंगे, उसका न्यूक्लियस क्या कर देंगे, यहाँ से निकाल देंगे, इसका न्यूक्लियस निकाल देंगे। अब इसमें हम वो वाला न्यूक्लियस डालेंगे जिसमें दूध देने की क्षमता ज्यादा है। अब उसको इसमें हम क्या कर देंगे, इंसर्ट कर देंगे। और जब हम इसमें इंसर्ट कर देंगे तो आप देखेंगे कि इसमें जो जेनेटिक मटेरियल होगा वो वैसा ही होगा जो जीव बनेगा जैसा कि आपका बी वाले का बना है, यानी कि जिसका हमने न्यूक्लियस लिया है। तो न्यूक्लियस जिसका होता है उसी प्रकार का जो है क्या होता है कि जीव बनता है। तो वयस्क जो डोनर सेल होता है, जो सेल को डोनेट करता है, उसके नाभिक में क्लोनिंग तकनीक के माध्यम से जो पहला उत्पादित जो पहला जो जानवर था उसका नाम क्या था, डॉली नामक भेड़ था, जिसका जन्म ये यहाँ पर गलत लिख गया है छियानबे, नाइनटीन नाइंटी सेवन में इसका निर्माण हुआ था, इसको ध्यान रखिएगा। उसके बाद से सुअर का, घोड़े का, कुत्तों का, इस प्रकार के कई प्रकार के, भैंस का, कई प्रकार के जीवों का निर्माण किया गया है। तो ये हम लोग क्लोनिंग में पढ़ेंगे आगे कैसे होता है। अब हम देखेंगे यहाँ पर जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के प्रोस और कॉन्स क्या होते हैं, यानी कि इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स क्या होते हैं, लाभ और हानि क्या होती है, ये आपसे पूछ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम कोई जीएमओ क्रॉप बनाते हैं तो उसके लाभ और हानि क्या है, प्रोस और कॉन्स उसके क्या क्या हो सकते हैं, इसको हम लोग देखेंगे। तो पहला है G M O can help us to increase crop yield, यानी कि जीएमओ से अगर हम कोई जीएमओ बना रहे हैं तो उसमें क्रॉप यील्ड इंक्रीज होता है, यानी उत्पादन बढ़ता है। पहला क्या हो जाएगा, उत्पादन में वृद्धि होती है, उत्पादन में वृद्धि होती है, उत्पादन में यहां पर क्या होती है, वृद्धि होती है। तो सबसे पहला लाभ क्या है जीएमओ का, कि उत्पादन में वृद्धि होना, और इसका उपयोग करके हम विश्व जो विश्व जो भुखमरी है, यानी कि विश्व में जो भुखमरी है उसकी समस्या को हम कम कर सकते हैं। विश्व में भुखमरी की समस्या को कम कर सकते हैं कि जीएमओ के द्वारा हम बहुत अधिक मात्रा में उत्पादन करके हम भुखमरी की समस्या को कम कर सकते हैं। अधिकांश लोगों को हम गरीबी रेखा से बाहर निकाल सकते हैं अगर हम जीएमओ का उपयोग करते हैं तो।
अत्यधिक मात्रा में हम जो बेनिफिशियल सब्सटेंस हैं, जो उपयोगी पदार्थ हैं, उनका हम अधिक मात्रा में उपयोग कर सकते हैं, उसका अधिक मात्रा में उपयोग कर सकते हैं। पौधों को हम कई प्रकार के रोगों के प्रति, कई प्रकार के कीटों के प्रति, कई प्रकार के हर्बिसाइड के प्रति हम प्रतिरोधी बना सकते हैं, रेजिस्टेंस बना सकते हैं। कई प्रकार से उसको हम लोग प्रतिरोधक क्षमता उसमें डेवलप कर सकते हैं। इसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, लो फूड प्राइस, खाद्य उत्पादन के हम मूल्यों को कम कर सकते हैं, खाद्य पदार्थ के मूल्यों में हम कमी ला सकते हैं। अगला, जो हमारी भूमि है, जो बंजर भूमि पड़ी है, दलदल भूमि पड़ी है, जहाँ पे खेती नहीं होती है, तो ऐसा हम उपजाऊ, ऐसा हम वैरायटी बना सकते हैं जो बाढ़ के पानी में उत्पन्न हो सकता है, जो सूखे में उत्पन्न हो जाए। इस प्रकार से हम इफिशियंट लैंड यूज कर सकते हैं, यानी कि भूमि का उपयोग हम अधिक मात्रा में कर सकते हैं। एक ये हमारा लाभ हो जाएगा। कृषि के उत्पादन में हमको कम से कम जो है वो मेहनत करने की आवश्यकता होगी। पदार्थों के स्वाद में उत्पादन, स्वाद में हम वृद्धि कर सकते हैं। पौधे के हम पोषक तत्वों में वृद्धि कर सकते हैं, उसमें हम लोग उसके गुणवत्ता में वृद्धि ला सकते हैं। ये सारे चीजें हम लोग खाद्य पदार्थों की हम जो है जीवन काल को बढ़ा सकते हैं, उसकी लॉन्गर सेल्फ लाइफ हम कर सकते हैं। जी एम क्रॉप का उत्पादन करके हम उत्पादों की जो है वो खाद्य पदार्थों के उत्पादन को हम बढ़ा सकते हैं, उसकी सेल्फ लाइफ को हम क्या कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये सारे जो होते हैं हमारे क्या हो जाते हैं, बेनिफिट्स हो जाते हैं। अब बात आती है समस्याएं क्या हैं इसमें। तो अगर हम बात करते हैं कि इनकी समस्याएं कौन कौन सी हैं, तो ध्यान रखिएगा, एक तो इसमें धार्मिक समस्या उत्पन्न हो जाती है, जैसे कि जो प्रकृति में नहीं है उसको हम लेके आए, ये जो है वो धार्मिक रूप से बुरी मानी जाती है। जैसे आ, किसी भेड़ में सुअर का हमने जीन डाल दिया तो आधा भेड़ आधा सुअर बना दिया, या इस प्रकार से जो है वो धार्मिक रूप से सही नहीं माना जाता है। मनुष्य के लिए ये हमेशा के लिए बेहतर नहीं हो सकता, ऐसा माना जाता है। ये बहुत ज्यादा जो है वो एपिडेमिक और पैंडेमिक इसका महत्व हो जाता है, कॉज कर सकता है, और बहुत सारे इसके रिस्क हो सकते हैं। जो रेजिस्टेंट हो जाएगा हमेशा के लिए, वो कई प्रकार की और समस्या उत्पन्न कर सकता है। प्राकृतिक डी एन ए चेंज हो जाने से जैव विविधता की हानि हो सकती है, नाश हो सकता है, एलर्जिक रिएक्शन आ सकता है इससे।
हमारे डी एन ए को चेंज करने में ये सक्षम हो सकता है, मनुष्य के डी एन ए को चेंज कर सकता है और उससे एक क्रांतिकारी, एक बहुत ही घातक समस्या उत्पन्न हो सकती है। बहुत सारी वल्नरेबल डिजीज उत्पन्न हो सकती है इसके उपयोग, ज्यादा उपयोग से। ये गैर प्राकृतिक है और गैर प्राकृतिक चीज जो होती है बहुत लंबे समय तक लिए सही नहीं होती है। ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है, यानी कि सुपर बग का निर्माण कर सकता है, इसका मिसयूज हो सकता है। तो ये सारी समस्याएं जो हैं इसकी कॉन्स में भी आती हैं। तो आप इसको प्रॉस और कॉन्स को याद रख लीजिएगा, यहां से भी आपसे क्वेश्चंस आ जाता है। अब बात आती है कौन कौन से ऐसे तकनीक हैं, मेथड हैं जिसके द्वारा हम रिकॉम्बिनेंट डी एन ए टेक्नोलॉजी को उपयोग करते हैं। तो रिकॉम्बिनेंट D N A D N A technology में जो छह स्टेप के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, किसी भी जीव को डी एन ए को इंसर्ट करते हैं। उसमें सबसे पहले क्या करते हैं कि जेनेटिक मटेरियल को हम आइसोलेट करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जेनेटिक मटेरियल को आइसोलेट करते हैं। जिस जीव का हमको जेनेटिक मटेरियल में अल्टरेशन करना है, जिसमें चेंज करना है, उसके जेनेटिक मटेरियल को आइसोलेट करना मतलब उसको पृथक करना, पृथक्कीकरण, यानी कि उसको उसके न्यूक्लियस से निकालना। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम डाइजेशन, फिर उसको क्या करना, उसके डी एन ए को रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा काटना। जोड़ने के लिए पहले क्या करना होगा, काटना पड़ेगा, तो उसके डी एन ए को काटने काम किया जाएगा। फिर क्या करते हैं कि जो डी एन ए होता है वो बहुत कम होगा, उसको हम प्रॉपरली हैंडल नहीं कर पाएंगे। तो हैंडल करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसको एम्प्लीफिकेशन करते हैं। बिल्कुल, ये काटने को क्या कहेंगे, इसको आइसोलेशन कहेंगे। आइसोलेशन हो गया पहला। दूसरा आपका क्या हो गया, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा कटिंग होता है, फिर काटेंगे, कटिंग हो गया। फिर P C R, polymerase chain reaction के द्वारा हम क्या करते हैं, उसको एम्पलीफाई करते हैं, यानी कि उसकी बहुत सारी हम लोग फोटोकॉपी बनाते हैं। फिर जिस डिजायर्ड डी एन ए को हमको उसमें इंसर्ट कराना होता है उसको हम क्या करते हैं, जोड़ते हैं। ये मान लीजिए आपका डी एन ए था, इस डी एन ए में मान लो हमको ये वाला जीन जोड़ना है, तो हम पहले क्या करेंगे, इसको काटेंगे। काटेंगे किससे, इंडोन्यूक्लिएज रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से इसको हम काटते हैं। और जब इसको हम काट देंगे फिर इस वाले डी एन ए को यहाँ पर रख करके जोड़ेंगे। तो जोड़ने के लिए जो है लाइगेज एंजाइम का काम किया जाता है। तो चौथे पॉइंट में क्या करेंगे कि हम डिजायर्ड डी एन ए को, जिस जीव को हमको रिकॉम्बिनेंट डी एन ए बनाना है उसमें हम उसको इंसर्ट करें, जोड़ेंगे। जब जोड़ देंगे तो दोबारा से हम क्या करेंगे, इसको होस्ट के अंदर इंसर्ट करते हैं। होस्ट के अंदर यानी कि बैक्टीरिया के अंदर हम क्या करेंगे, इसको इंटर करा देंगे।
फिर हम क्या करेंगे कि जब क्या हो जाएगा कि उसके अंदर जो बहुत सारे मल्टीप्लिकेशन हो जाएंगे, बहुत ज्यादा मल्टीप्लिकेशन हो जाएंगे, जो रिकॉम्बिनेंट सेल बन जाएंगी, उस सेल को हम क्या करेंगे, आइसोलेट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जेनेटिक मटेरियल को आइसोलेट करते हैं, और सबसे बाद में जो रिकॉम्बिनेंट सेल जो बन गया है जिसमें आपका अल्टर्ड डी एन ए जो है उसको आइसोलेट कर लेते हैं, फिर उसका हम अलग से क्या करते हैं, कल्चर करते हैं। तो पहले क्या करते हैं, आइसोलेशन करते हैं, फिर उसका हम लोग सेपरेशन करते हैं, कटिंग करते हैं, फिर एम्प्लीफिकेशन करते हैं, फिर लाइगेशन करते हैं, फिर इंसर्शन करते हैं, और फिर आइसोलेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट सेल करते हैं। ये छह तरीके से हम क्या करते हैं, इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं इस डायग्राम के द्वारा। जैसे मान लीजिए कि हमको क्या करना है कि एक ह्यूमन के उस जीन को निकालना है जो इंसुलिन बनाता है, तो हम क्या करेंगे कि उससे क्या करेंगे, पहले उस ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन, मान लीजिए यहाँ पे ग्रोथ ग्रोथ हार्मोन वाले जीन को हमने क्या कर दिया, निकाल दिया। और यहाँ से क्या करेंगे, हमको बैक्टीरिया में इसको इंसर्ट करना है। तो अब बैक्टीरिया का हम क्या निकाल लेते हैं, प्लाज्मिड निकाल लेते हैं। अब इसको यहाँ पे जोड़ना है तो पहले हम क्या करेंगे, इसको काटेंगे। तो देखिए इसको हमने क्या कर दिया, काट दिया। काटने के बाद हम क्या करते हैं, इसको जो हमारा जो डिजायर्ड डी एन ए है जिसको हमको इसमें जोड़ना है उसको हम क्या कर देते हैं, इसको लाइगेज के द्वारा जोड़ देते हैं। अब लाइगेज के द्वारा जोड़ देने पर बैक्टीरिया के डी एन ए के साथ जो हमारा ग्रोथ हार्मोन जीन जुड़ गया है, इस प्रकार का जो अल्टर्ड जो डी एन ए बना हुआ है इसको क्या कहते हैं, रिकॉम्बिनेंट डी एन ए कह देते हैं। और दोबारा से क्या करेंगे, इसको हम फिर से क्या करेंगे, उसके अंदर बैक्टीरिया के अंदर इंसर्ट कर देते हैं। और फिर इसका हम लोग क्या कराते हैं, मल्टीप्लिकेशन कराते हैं। और उससे क्या होगा, लाखों करोड़ों जो है वो बैक्टीरिया बन जाएंगे जिसमें इस प्रकार का आपका रिकॉम्बिनेंट डी एन ए वाला जीन होगा। फिर इसको हम क्या कर देते हैं, अलग कर लेते हैं। तो इसको पहले क्या कर देते हैं, इसका क्या नाम है, इसका नाम है, इसको निकालना क्या कहेंगे, आइसोलेशन कहेंगे। आइसोलेशन में क्या होगा, इंडोन्यूक्लियस से क्या करेंगे, इसको कटिंग करने का काम होगा। कटिंग करने के बाद यहाँ पर क्या होगा, लाइगेशन का काम होगा। लाइगेशन करने से पहले हम इसको क्या कर देते हैं, इसको हम लोग पी सी आर के द्वारा बहुत ज्यादा मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि एक हो सकता है न जुड़े, तो इसकी जब लाखों कॉपी बन जाती है तो आसानी से एक ना एक जुड़ जाएगी। तो पहला स्टेप, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप, चौथा स्टेप लाइगेज हो गया। इसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, इसको इसमें जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद इसको हम लोग फोटो मल्टीप्लाई करेंगे पी सी आर के द्वारा फिर से, और फिर क्या हो जाएगा, इसको हम जो डी आर ए निकलेगा इसको हम लोग रिकॉम्बिनेंट डी एन ए वाले आ, सेल को हम क्या कर लेंगे, आइसोलेट कर देते हैं। इस प्रकार से तकनीक जो होती है वो इसको हम लोग करते हैं।
तो ये आपसे पूछ सकता है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग में कौन कौन सी टेक्निक यूज होती हैं, आर डी टी क्या है, उसको निर्माण कैसे किया जाता है। तो ये आप इसको आपको ध्यान रखिएगा। अब बात आती है जेनेटिक इंजीनियरिंग के संभावित लाभ में कौन कौन शामिल है। तो अभी तक वहां पे आपको दिखाई नहीं दे रहा था जो मैंने लिखा था, अब यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से नोट किया है जिससे आप चीजों को समझ पाओ। इस तकनीक से जो चीजें बनेंगी उनके लाभ क्या हैं। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि हम ये चाहते हैं कि हमारा जो टमाटर है या हमारा सेब है या हमारा केला है वो पहले से अधिक पौष्टिक हो जाए, यानी कि उसमें ऐसी चीज आ जाए जो हमारे लिए काफी ज्यादा न्यूट्रिएंट्स वैल्यू वाली हो। तो हम ऐसा जीन डाल देंगे जिसमें न्यूट्रिएंट्स वैल्यू ज्यादा होती है, तो हमारा जो जेनेटिकली जी एम ओ जो होगा वो पौष्टिक भोजन वाला हो जाएगा, पहले से अधिक पौष्टिक भोजन हो जाएगा वो। हम जेनेटिकली मॉडिफाइड के द्वारा उसके स्वाद में वृद्धि कर सकते हैं, टेस्ट बढ़ा सकते हैं। रोग या सूखा प्रतिरोधी पौधे को हम निर्माण कर सकते हैं जो कम पर्यावरणीय संसाधनों में, जैसे कम पानी और कम उर्वरक में भी अच्छे से वो अपनी ग्रोथ कर सके, इस प्रकार के पौधे का निर्माण करेंगे हम। तो जी एम ओ फसल की खासियत क्या हो जाती है, वो रोगों के प्रति रजिस्ट हो जाता है, प्रतिरोधी हो जाता है, सूखा प्रतिरोधी हो जाता है, कम पर्यावरण संसाधनों जैसे कम पानी में, सूखे के क्षेत्र में, कम उर्वरक में भी वो क्या करेगा, बेहतर तरीके से अपनी ग्रोथ कर पाता है। कीटनाशकों का कम उपयोग होगा, यानी कि जो इंसेक्टिसाइड का उपयोग हम कम करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि ये अपने आप इंसेक्ट को मारने के लिए प्रोटीन का निर्माण करने में सक्षम होती है, तो कीटों के प्रति प्रतिरोधी हो जाते हैं पौधे। कम लागत, कम लागत, लंबे समय तक यानी कि सेल्फ जीवन इसका हम लोग बढ़ा सकते हैं और भोजन की आपूर्ति में वृद्धि कर सकते हैं। तो एक प्रकार से एक ही लक्ष्य से हम क्या कर सकते हैं, किसानों को आर्थिक लाभ दे सकते हैं, उनमें हम जो सभी लोगों तक हम भोजन की पहुंच कर सकते हैं कम दामों में, और जल्दी खराब ना हो उसकी हम सेल्फ लाइफ बढ़ा सकते हैं। ये सब जी एम ओ के द्वारा संभव होता है। सेल्फ लाइफ बढ़ा देंगे। जो टमाटर एक हफ्ते में खराब हो जाता था अब वो एक महीने तक खराब नहीं होगा। जो गुलाब का फूल एक पाँच दो दिन में मुरझा जाता था अब वो एक एक महीने तक गुलाब का फूल नहीं मुरझाएगा। तो इस तरीके की तकनीक ला करके हम क्या कर सकते हैं, कृषि के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन लाने का काम कर रहे हैं। इसको आपको ध्यान में रखना होगा।
अगला आपको जो ध्यान देना है, तेजी से बढ़ते पौधे और जानवर, यानी कि हम पौधों की और जानवर की ग्रोथ हम ज्यादा कर सकते हैं। यानी कि जो पौधा जो पौधा पहले जो है तीन महीने में उगता था, हम ऐसी तकनीक ले आए कि वो एक महीने भी क्या कर दे, वो पूरी तरीके से मैच्योर हो जाए, ये हो सकता है। जानवर जल्दी से वृद्धि कर सकता है। अधिक वांछनीय लक्षण वाले भोजन जैसे आलू जो तले जाने पे कैंसर पैदा करने वाले पदार्थ का कम उत्पादन करते हैं, यानी कि हम ऐसा आलू बनाएं जो तले जाने पर जो उसमें कैंसर उत्पन्न होने की संभावना क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। औषधीय खाद्य पदार्थ जिसका उपयोग टीके या अन्य दवाओं के रूप में किया सकता है, हम मेडिसिनल फूड प्रोडक्ट बना सकते हैं जिसको हम खा लें, जिससे हमको टीके की आवश्यकता नहीं होगी। ऐसे पदार्थ हम खा लें कि वो हमको अब टीके से बेहतर काम करेगा वो, तो इस तरह का उपयोग हम लोग कर सकते हैं। कुछ नुकसान भी इसके हैं, उसको ध्यान रखिएगा, कॉन्स भी इसके हैं। कुछ लोगों ने जेनेटिकली इंजीनियरिंग खाद्य पदार्थों के बाद चिंता व्यक्त की है, जैसे ऐसे खाद्य पदार्थ जो एलर्जी की प्रतिक्रिया पैदा कर सकते हैं या जो विषाक्त हो सकते हैं, यानी कि क्योंकि ये आर्टिफिशियल होते हैं, नेचुरल नहीं होते हैं, तो इनसे एलर्जी होने की संभावना देखी गई है और ये पॉइजनस भी हो सकते हैं, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि हमेशा ये सही होंगे, ये चिंता का विषय है। अप्रत्याशित या हानिकारक आनुवांशिक परिवर्तन जो है वो हमेशा के लिए सही नहीं होता है, यानी कि हम अगर जीन में परिवर्तन कर रहे हैं, ये हमेशा नुकसान वाली बात हो सकती है क्योंकि हम नेचर के विरुद्ध जाके काम कर रहे हैं। बिल्कुल टीयरलेस अनियन होता है, जो प्याज आप छीलेंगे तो आपको आंसू नहीं आएंगे। एक जी एम प्लांट या जानवर से दूसरे प्लांट या जानवर के पास जाने वाला जीन जो आनुवांशिक रूप से इंजीनियरिंग नहीं है, ये भी दिक्कत हो सकता है। और खाद्य पदार्थों की जो पौष्टिकता है वो भी कम हो सकती है, हमेशा बढ़ेगी ये भी संभावना नहीं है। इस चीज को आपको ध्यान रखना होगा।
पोमैटो बिल्कुल सही, पोमैटो टोमेटो प्रोडक्ट मिला के पोमैटो बना दिया गया। तो इसको आप ध्यान रखिएगा। आनुवांशिक प्रौद्योगिकी जेनेटिक इंजीनियरिंग के माध्यम से जो उत्पादित जी एम ओ हैं उनका जिंदगी, हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में किस किस क्षेत्र में हिस्सा है। तो कृषि के क्षेत्र में जी एम ओ का क्या रोल है, मेडिसिन के क्षेत्र में जी एम ओ का क्या रोल है, रिसर्च के फील्ड में जी एम ओ का क्या रोल है और इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट में जी एम ओ का क्या रोल है। ये एक बड़ा मुद्दा है। इसको हम लोग देखते हैं कि किस प्रकार से जो कृषि के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में, अनुसंधान यानी रिसर्च के क्षेत्र में और पर्यावरण प्रबंधन के क्षेत्र में जो है इसका प्रमुख योगदान है। तो इसके लाभ और हानि दोनों हैं और आज भी जो है वो दुनिया के कई हिस्से में जी एम ओ जो है वो विवादास्पद विवादास्पद विषय बना हुआ है। कुछ दो वर्ग इसके हैं, एक वर्ग कहता है कि ये जीवन बदल देगा और दूसरा वर्ग कहता है कि जीवन को ये नष्ट कर देगा। तो हमको सावधानी पूर्वक चलना है कि हमको इसके लाभ को देखना है और जहां पर भी लगे कि इससे कोई मानव प्रजाति को या किसी नुकसान है तो उसी जगह इसको छोड़ देना है, उसको आगे और कैरी नहीं करना है। यानी कि बहुत ही दिमाग लगा करके बुद्धि के साथ और सहजता के साथ इसका उपयोग करना है। बहुत ज्यादा इसका उपयोग पूरे लेवल पर नहीं करना है जिससे कि अचानक से कोई परिवर्तन आ जाए जिसको हम लोग उसको संभाल ना पाए। तो ये ध्यान रखिएगा। सबसे पहले कृषि के क्षेत्र में जी एम ओ का क्या योगदान है। आनुवांशिक रूप संशोधित जी एम पदार्थ को पहली बार उन्नीस सौ चौरानवे में नाइनटीन नाइंटी फोर में संयुक्त राज्य में मानव उपयोग के लिए अनुमोदित किया गया था। यानी कि सबसे पहले जी एम ओ को मानव उपयोग के लिए अमेरिका में इसको उपयोग अनुमोदित किया गया था नाइनटीन नाइंटी फोर में। और देखते देखते दो हज़ार चौदह पंद्रह तक यू एस ए में मकई यानी कि कॉर्न, कॉटन और सोयाबीन के लगभग नब्बे प्रतिशत जी एम थे। यानी कि जितना भी वहां पर उगाया गया है उसका नब्बे प्रतिशत मकई, नब्बे प्रतिशत कपास और नब्बे प्रतिशत सोयाबीन जो है वो जेनेटिकली मॉडिफाइड वाले क्रॉप लगाए गए हैं। और दो हज़ार चौदह के अंत तक जी एम फसलों ने दुनिया भर के दो दर्जन से अधिक देशों में, लगभग पच्चीस देशों में जो है एक पॉइंट आठ मिलियन वर्ग किलोमीटर भूमि को कवर कर लिया है।
आज भी जी एम फसलों का अधिकांश हिस्सा जो है वो अमेरिका में ही उगाया जाता है। जी एम क्रॉप का जो सबसे ज्यादा उपयोगी जो है वो अमेरिका में ही इसका उत्पादन किया जाता है आज भी, इसको आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर आप देखिए एक डायग्राम के थ्रू आप समझिएगा कि कौन कौन से जी एम क्रॉप का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है। तो यू एस की अगर हम बात करते हैं तो यू एस में देखिए मक्का, यू एस में मक्का, सोयाबीन, कपास, शुगर बीट, पपाया और स्क्वैश सबसे ज्यादा मात्रा में जो है इनका उपयोग किया जा रहा है। नंबर वन पे मक्का है, नंबर दो पे सोयाबीन है, नंबर तीन पे कॉटन है, नंबर चार पे शुगर बीट है, नंबर पांच पे पपाया है और नंबर छह पे स्क्वैश है। ये जो है यू एस में सबसे ज्यादा जो है बायोटेक क्रॉप जो है उगाए जा रहे हैं। ब्राजील में सबसे ज्यादा सोयाबीन उगाया जा रहा है और नंबर दो पे वहां पे मेज है, नंबर तीन पे आपका कपास है। अर्जेंटीना में नंबर वन पे सोयाबीन है, नंबर दो पे मेज है और नंबर तीन पे कॉटन है। कनाडा में सबसे ज्यादा कैनोला यानी कि रैंसिड ऑयल जो होता है उसका उत्पादन किया जा रहा है, जी एम क्रॉप का उत्पादन हो रहा है। नंबर दो पे मेज है, नंबर तीन पे सोयाबीन है, नंबर चार पे शुगर बीट है और नंबर ये याद रखिएगा इंडिया में केवल कॉटन है, केवल कपास का उत्पादन किया जा रहा है, बाकी किसी का उत्पादन अभी तक नहीं किया जा रहा है। चाइना में कपास, पपीता और पॉपुलर का उपयोग किया जा रहा है, साथ में टमाटर, स्वीट पीपर। तो चाइना में कॉटन, पपाया, पॉपुलर और टोमेटो और स्वीट पीपर जो है मीठी मिर्च का जो है उपयोग किया जा रहा है, इसको आपको ध्यान रखना है। तो ये आपसे पूछ, अब आपसे देख लीजिएगा कि दुनिया में सबसे ज्यादा जो जी एम क्रॉप उगाई जा रही है वो आपकी कॉर्न है, यानी कि मक्का है, याद रखिए मेज है सबसे ज्यादा जो है मक्का। और नंबर दो पे सबसे ज्यादा जो उगाई जा रही है वो आपकी कौन है, वो सोयाबीन है, ये ध्यान रखिएगा। तो सबसे ज्यादा उगाए जाने वाली जो फसल है वो कॉर्न है और नंबर दो पे जो उगाई जा रही है वो कौन सी है, सोयाबीन का उत्पादन किया जा रहा है। भारत में केवल कॉटन का उत्पादन किया जा रहा है, बाकी पर अभी जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्राइजल कमेटी का कोई भी अभी तक उनको प्रपोजल या वो नहीं मिला है, इसको ध्यान रखिएगा। और दुनिया के पच्चीस देशों में लगभग जो है जी एम क्रॉप इस समय उगाई जा रही है। दुनिया के पच्चीस देशों में अभी तक जी एम क्रॉप उगाई जा रही है।
और जेनेटिकली क्रॉप जो है प्रति क्षेत्रफल जो है फसल की पैदावार जो है वो लगातार इसकी बढ़ती चली जा रही है। और इसके उपयोग से ये देखा गया है कि जो रासायनिक कीटनाशक हैं, केमिकल इंसेक्टिसाइड हैं, उनका उपयोग पहले से अब कम हुआ है। पहले से कम इसलिए हुआ है क्योंकि ये अपने आप को इंसेक्टिसाइड रेजिस्टेंस बना लिया है। कई क्षेत्रों में जैसे आलू है, कपास है, मकई है जैसे पौधों में व्यापक स्पेक्ट्रम कीटनाशकों के उपयोग में गिरावट आई है। यानी अधिकांश क्षेत्रों में अब आलू, कपास और मकई जैसे पौधों में अब इंसेक्टिसाइड का उपयोग नहीं किया जा रहा है, क्योंकि उन्होंने अपने आप को इंसेक्ट से रजिस्ट कर लिया है, क्योंकि उन्होंने उनके अंदर एक बेसिलस थुरिंजिएंसिस नामक जीन को इंसर्ट कर दिया गया है, जिनके अंदर प्राकृतिक कीटनाशक पैदा हो गया है। नेचुरल कीटनाशक वो केमिकल एक प्रोटीन पैदा करते हैं, टॉक्सिन पैदा करते हैं, जो क्या कर देते हैं, नेचुरली जो है वो इंसेक्ट को किल कर देंगे। उसके लिए इंसेक्टिसाइड को डालने की आवश्यकता अब नहीं है। तो इसको आपको ध्यान में रखना होगा। अन्य जी एम फसलों को प्राकृतिक शिकारी या कीट के प्रतिरोध के बजाय एक विशेष रासायनिक जड़ी बूटी के प्रतिरोध के लिए इंजीनियरिंग किया गया है। यानी कि बहुत सारे जी एम हैं जो इंसेक्टिसाइड रेजिस्टेंस के अलावा, कीटनाशी प्रतिरोध के अलावा उनको हर्बिसाइड रेजिस्टेंस के लिए बनाया गया है। हर्बिसाइड यानी कि वो क्या करेंगे, यानी कि पहला हमारा काम क्या था कि कीटनाशी के प्रति प्रतिरोधी बनाना, फिर हमने क्या किया उसको जो आपके जड़ी बूटी जो होती हैं यानी कि जो हर्बिसाइड होती हैं, खरपतवार खरपतवार नाशी के लिए हमने क्या किया, इसको बनाया। तो ऐसी फसलें उन्नीस सौ अस्सी के दशक के मध्य बनाई गई जिनको हम लोग हर्बिसाइड रेजिस्टेंट क्रॉप कहते हैं। Herbicide resistant crop H R C का मतलब होता है ऐसे पौधे जो खरपतवार नाशी के विरुद्ध जो है वो केमिकल निकालते हैं, उनको मारने का काम करते हैं। ये खरपतवार ये फसलें खरपतवारों के प्रभावी रासायनिक नियंत्रण को सक्षम बनाती हैं। यानी कि अनावश्यक रूप से जो खेतों में जो घास फूस निकल आते हैं उनको नष्ट करने के लिए अब हमको अलग से हर्बिसाइड का उपयोग नहीं करना पड़ता है। यही पौधे क्या करते हैं, एक केमिकल बनाते हैं और वो केमिकल क्या कर देते हैं, उन खरपतवारों को नष्ट कर देते हैं।
आठ लोग देख रहे हैं बेटा, सो स्पोटिफाई स्पोटिफाई आठ लोग, सात लोग देख रहे हैं, सात लोग बेटा देख रहे हैं, छह लोग नहीं, सात लोग, एक लोग ज्यादा हैं। क्योंकि केवल जो आपके हर्बिसाइड रेजिस्टेंस क्रॉप जो होती हैं, इनमें जो होती हैं वो जो हर्बिसाइड से बचने के लिए एक केमिकल का निर्माण करते हैं और वो क्या कर देते हैं, जिस प्रकार से इंसेक्टिसाइड रेजिस्टेंट होते हैं वैसे ही हर्बिसाइड रेजिस्टेंट का पौधों का निर्माण किया जा रहा है। अब इनके लिए हमको अलग से हर्बिसाइड को उपयोग करने की आवश्यकता नहीं होती है। आठ लोग हो गए, बिल्कुल I P S Garma जी, आठ लोग हो गए हैं। तो हर्बिसाइड को अलग से यूज करने की क्षमता नहीं होती है, आवश्यकता नहीं होती है। ये अपने आप जो है वो हर्बिसाइड को मारने के लिए, यानी कि घास फूसों को नष्ट करने के लिए केमिकल का आ, हाँ आठ लोग हैं, आठ लोग हैं क्लास में। अगली चीज ध्यान रखिएगा, जो रासायनिक के उदार अनुप्रयोग को सक्षम करते हैं जो खरपतवारों के खिलाफ अत्यधिक प्रभावी है। यानी कि ये एक प्रकार के केमिकल का रिलीज करते हैं जो खरपतवारों के खिलाफ काम करते हैं। ऐसी फसलें विशेषकर बिना जुताई के खेतों के लिए मूल्यवान रही हैं जो मिट्टी के कटाव को रोकने में मदद करती हैं। यानी कि अब इसमें क्या है कि इन फसलों को हम लोग क्या करते थे कि कीटों को, खरपतवार को निकालने के लिए हम उसकी जुताई करते थे जिससे मिट्टी की कटाव होती थी। अब हम ये अपने आप केमिकल निकाल करके खरपतवार को मार देंगे तो मिट्टी के कटाव से भी हम लोग रोक सकते हैं। तो इस चीज को भी आपको ध्यान देना है। दूसरा एग्जाम्पल जो है, जी एम फसल का एक उदाहरण क्या है, गोल्डन राइस है। जी एम क्रॉप का एक सुनहरा चावल जो है, गोल्डन राइस जो है, ये भी एक बेहतर उदाहरण है इसका, जो मूल रूप से एशिया के लिए था। एशिया में लोगों को विटामिन ए की पूर्ति बहुत कम होती है, उससे बचने के लिए आ, कि उनको प्रॉपर मात्रा में जो है वो विटामिन ए मिल जाए। और ये पाया गया कि सबसे ज्यादा लोग चावल खाते हैं एशिया में, तो आनुवांशिक रूप से जो पिछली किस्मों के जो बीटा कैरोटीन का लगभग बीस गुना उत्पादन करने वाले क्रॉप का उत्पादन किया गया। तो गोल्डन चावल के जीनोम को संशोधित करके डैडोफिल, याद रखिएगा, इसमें क्या किया गया, चावल में, चावल के जीन में डैडो डैफोडिल नार्सिसस स्यूडो नार्सिसस के जीन को शामिल कर दिया गया।
ये ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। अभी जब हम आपसे क्वेश्चन करेंगे तो इस प्रकार क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो डैडोफिल नार्सिसस स्यूडोनार्सिस जो है, इसके जीन को क्या किया गया, चावल के जीन में इंसर्ट कर दिया गया। ये डैडो डैफोडिल नार्सिसस जो है ये एक विशेष प्रकार के एंजाइम को बनाने में सक्षम होता है, जो क्या करता है कि बीटा कैरोटीन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और वो बीटा कैरोटीन क्या करते हैं, हमारी बॉडी में विटामिन ए का निर्माण करता है। ये ध्यान रखिएगा। इन जीनों की शुरुआत ने बीटा कैरोटीन को सक्षम किया, जो मानव जिगर में विटामिन ए में परिवर्तित हो जाते हैं। यानी कि हमने एक जीन को इंसर्ट कर दिया, वो जीन जो होता है वो बीटा कैरोटीन बनाने में सक्षम होता है। और ये बीटा, जब हम चावल को खाएंगे हमारे लीवर में बीटा कैरोटीन जाएगा और ये बीटा कैरोटीन लीवर में क्या करेगा, विटामिन ए का निर्माण कर देगा। तो चावल का जो एंडोडर्म होता है, यानी कि जो बाहरी लेयर होती है, सॉरी, जहां पर चावल का जो जहां पे फूड रिजर्व होता है उसको हम क्या कहते हैं, एंडोडर्म कह एंडोस्पर्म कहते हैं। तो एंडोस्पर्म में क्या हो जाता है कि बीटा कैरोटीन जमा हो जाता है और जब हम उसको पका के खाते हैं तो ये हमारे लीवर में जाकर के विटामिन ए का निर्माण करता है। दो हज़ार चार में मूल यानी कि जो बेसिक जो गोल्डन राइस प्लांट है उसका विकास किया गया था और बाद में इसको गोल्डन राइस टू का निर्माण किया गया, जिसमें कैरोटीनॉइड उत्पादन में तेईस गुना की वृद्धि हुई थी। तो गोल्डन राइस टू में कैरोटीन कैरोटीनॉइड के निर्माण की तेईस गुना वहां पर वृद्धि हुई थी। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों में अंतर। नॉर्मल चावल के अंदर हमने क्या किया, जीन को इंसर्ट कर दिया तो आपका गोल्डन चावल बन गया। तो चावल नॉर्मल चावल में जीन को, अब इसमें क्या है, विटामिन ए बीटा कैरोटीन की मात्रा सबसे ज्यादा होती है। मोहम्मद हसन जी स्वागत है आपका। बीटा कैरोटीन की जो है मात्रा सबसे ज्यादा इसमें हो जाती है, बीटा कैरोटीन की मात्रा यहाँ पर सबसे ज्यादा हो जाती है, बीटा कैरोटीन की मात्रा यहाँ पर सबसे ज्यादा हो जाती है। इसको आपको यहाँ पर ध्यान देना है। बीटा कैरोटीन की मात्रा यहाँ पर सबसे ज्यादा हो गई, तो इससे जब हम ये खाएंगे इसको तो लीवर में हमारे क्या करेगा, विटामिन ए का ये निर्माण कर देगा। तो इसके लिए हमने जो जीन डाला था वो जीन किसका था, ध्यान रखिएगा, डैफोडिल नार्सिसस स्यूडो नार्सियस के एक जीन को शामिल करके बनाया जाता है।
वहीं पर शरीर मनुष्यों में यह देखा गया है कि एशिया के लोगों में क्या होता है, लोहे की, आयरन की कमी होती है, आयरन की कमी होती है। तो आयरन की कमी से निपटने के लिए क्या किया गया, एक जो है वो फोर्टिफाइड चावल का उत्पादन किया गया। राइस, गोल्डन राइस के अलावा जो है फोर्टिफाइड चावल का उत्पादन किया गया और इसने जो है विश्व की लगभग तीस प्रतिशत आबादी में प्रभाव डाला है। इसमें क्या किया गया है कि जी एम फसल जो चावल के जीनोम में आम जो फलियां होती हैं उनमें फेरुलस वल्गैरिस, फेरुलस वल्गैरिस जो एक फेरिटिन हो की जीन होता है उसको इंसर्ट कर दिया गया और ये फेरुलस वल्गैरिस क्या करता है, लोहे के आयरन की कंटेंट को बढ़ाने में मदद करता है। तो फेरुलस वल्गैरिस क्या करता है, चावल में आयरन के कंटेंट को बढ़ा देगा, जिससे कि इस प्रकार के चावल को खाने से शरीर में आयरन की डिफिशियंसी की पूर्ति हो जाएगी। और साथ ही उसमें क्या किया गया है, एस्परजिलिन फ्यूमिगेटस एक जीन को डाला गया है जो इस प्रकार के एंजाइम को पचाने में मदद करता है। तो एक तो लोहे को पचाने में मदद करेगा और ऊपर से हमारे खाने में लोहे की मात्रा भी बढ़ जाएगी। तो विटामिन ए और आयरन की प्रचुर मात्रा के लिए हमने क्या किया है, फोर्टिफाइड राइस का निर्माण किया है। आयरन फोर्टिफाइड जी एम rice को एक मौजूदा राइस जीन को ओवर एक्सेस करने के लिए तैयार किया गया था। इसमें क्या है, सिस्टीन से भरपूर मेटालोथायोनिन प्रोटीन का उत्पादन करता है जो आयरन के अवशोषण को बढ़ा देता है। अब इसमें आयरन बढ़ेगा कैसे, तो ये जीन क्या करता है, जो जीन डाला गया है वो जीन जो होता है मेटालोथायोनिन प्रोटीन का उत्पादन करता है, मेटल बाइंडिंग होता है, मेटालोथायोनिन प्रोटीन का निर्माण करता है। और ये मेटालोथायोनिन प्रोटीन क्या करता है, हमारी बॉडी में आयरन के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। तो आयरन के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाने के लिए मेटालोथायोनिन प्रोटीन चाहिए और ये मेटालोथायोनिन प्रोटीन जो होता है वो इस इंसर्टेड जीन से प्राप्त होता है, फाइलोरस वल्गैरिस से के जीन से जो है वो प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि आयरन फोर्टिफाइड जो होता है उससे हमको आयरन की मात्रा कैसे मिलती है, तो आयरन अवशोषण की क्षमता बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है कि जो जीन हमने इंसर्ट किया है वो जीन मेटालोथायोनिन प्रोटीन का निर्माण करता है और ये मेटालोथायोनिन प्रोटीन जो होता है ये आयरन के अवशोषण को बढ़ा देता है, उसकी रेट को बढ़ा देता है। इस तरह से क्या करता है, उसमें ये हेल्प करता है। तो इसको आपको ध्यान में देना है।
अगली चीज आपको ध्यान रखना है यहाँ पे कि मेडिसिन और रिसर्च में जी एम ओ का क्या उपयोग हुआ है। मेडिसिन एवं रिसर्च में जी एम ओ का क्या उपयोग है? तो उन्नीस सौ अस्सी के दशक से बायोमेडिकल रिसर्च के मुख्य आधारों में से एक रूप के एक के रूप में उभरा है। यानी कि बायोमेडिकल रिसर्च में उन्नीस सौ अस्सी दशक में एक पहल के रूप में उभरा है ये, और इसके द्वारा मानव आनुवांशिक रोग, ह्यूमन जेनेटिक डिजीज जो होती हैं, उनके द्वारा जी एम पशु मॉडल से, यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल मॉडल से उनमें नोवेल उपचारों का परीक्षण करने, यानी कि इस प्रकार के रोगों के परीक्षण करने के लिए उनके रिस्क फैक्टर्स को और रोगों के परिणामों के संशोधक की भूमिका का पता लगाने में सक्षम बनाया गया है। यानी ऐसे रोग जो असाध्य थे, जिनके बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं हुआ करती थी, जीन से जुड़े हुए रोग होते थे, इस क्षेत्र में विकास होने से ऐसे रोगों का परीक्षण जिनके कई रिस्क फैक्टर हुआ करते थे और जिनके बारे में कोई जानकारी नहीं थी, उनके बारे में जो है नई नई जानकारियां खोजने का एक विकल्प खुला है, उसका एक अवसर मिला है। जी एम रोगाणुओं, पौधों और जानवरों ने भी सुरक्षित और सस्ती वैक्सीन और चिकित्सीय की पीढ़ी को सक्षम करने के बाद फार्मास्यूटिकल के उत्पादन में क्रांति ला दी है। जेनेटिकली मॉडिफाइड बैक्टीरिया, पौधों और जानवरों ने सुरक्षित और सस्ती वैक्सीन का निर्माण शुरू कर दिया है, जो मेडिकल के जनरेशन में एक सक्षम और फार्मास्यूटिकल के उत्पादन में एक क्रांति ला दी है, जो पहले संभव नहीं था।
G M Escherichia coli, genetically modified E coli bacteria और फैक्टर एट हीमोफिलियस के लिए और tissue plasminogen activator T P A heart attack या स्ट्रोक के मरीजों के लिए इसका निर्माण किया जा रहा है। तो काफी ज्यादा मात्रा में इसका उपयोग किया जा रहा है। जीएम एशेरिचिया कोलाई बैक्टीरिया और फैक्टर एट जो ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर होता है, इसके उत्पादन में टिश्यू प्लास्मिनोजेन एक्टिविस्ट के रूप में इसका उपयोग किया जा रहा है बड़े लेवल पे। इनमें से प्रयोगशाला संस्कृति में विकसित जीएम स्तनधारी कोशिकाओं में उत्पादित होते हैं। जीएम पौधे को खाद्य टीके का उत्पादन करते हैं, विकास के अधीन है। यानी कि हम क्या कर रहे हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड पौधों से एडिबल टीकों का निर्माण कर रहे हैं कि टीके को हम खा सकते हैं, अभी उसको हम लोग रिसर्च में हैं। एडिबल वैक्सीन एक एंटीजेनिक प्रोटीन होती है। खाने वाली वैक्सीन जो होती है एंटीजेनिक प्रोटीन होती है, जिसे पौधों के खाने योग्य भाग जैसे फल आदि से उत्पन्न किया जाता है। एक बार जब हम इसको खा लेते हैं तो वो हमारे रक्त प्रवाह में यानी कि हमारे ब्लड में चला जाता है। ब्लड में जाने के बाद हमारा शरीर इसको क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, सेल के अंदर चला जाता है और प्रोटीन एंटीजन के खिलाफ एंटीबॉडी का उत्पादन करने के लिए हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है वो इंड्यूस हो जाता है और उसके खिलाफ एंटीजन डेवलप कर देता है। जैसे मान लीजिए कि हमने कोई एडिबल वैक्सीन ले लिया, अब वो वैक्सीन हमारे ब्लड में जाएगा, ब्लड से हमारे सेल में जाएगा, सेल में जाने के बाद उसके खिलाफ जो है हमारी बॉडी क्या कर देगी, एंटीबॉडी बना लेगी। और वो क्या होगा कि वो हमेशा रहेगी और जब कोई उस प्रकार का बैक्टीरिया या कोई वायरस हमारी बॉडी में जाएगा तो पहले से एंटीबॉडी मौजूद है, उसको क्या कर देगा, नष्ट कर देगा। इस तरीके के टीके जो बनाए जाएंगे दुनिया के कम विकसित क्षेत्रों में हैं, जहां कुछ पारंपरिक टीकों के लिए प्रशीतन यानी कि फ्रीजिंग और गैर संक्रमित सुई की सीमित उपलब्धता रही रही है। यानी कि जहां पर शीतलन की समस्या है, जहां पर वैक्सीन को हम प्रॉपर नहीं रख सकते हैं, वहां पे बिजली नहीं है या वहां पर रेफ्रिजरेटर नहीं है या वहां पर सं, गैर संक्रमित सुई की समस्या हमेशा से रही है, उन जगहों पर हम एडिबल वैक्सीन का उपयोग करके इन सब समस्याओं से हम छुटकारा पा सकते हैं। और ये जो होंगे, जो पारंपरिक टीके होते हैं उनसे सुरक्षित भी होंगे, सस्ते भी होंगे और दर्द रहित होंगे, क्योंकि यहाँ पर कोई भी वैक्सीन नहीं लगनी है। तो जेनेटिकली मॉडिफाइड टेक्निक के द्वारा एडिबल वैक्सीन का निर्माण जो किया जाएगा वो कई तरीके से हमारे लिए उपयोगी होंगे। एच I we, AIDS, तपेदिक और कैंसर सहित जो ट्रेडिशनल टीकाकरण होते हैं उनके खिलाफ भी हम जो है डी एन ए टीके का उपयोग करके बेहतर परिणाम हम लाने की कोशिश कर रहे हैं।
विशेष रूप से परजीवी रोगों को रोकने के लिए, यानी कि जो पैरासाइट डिजीज होती हैं उनको रोकने के लिए कीटों का अनुवांशिक संशोधन करके हम उसका उपयोग कर रहे हैं। जैसे परजीवी जैसे मलेरिया होता था, तो मलेरिया जो है मच्छर के काटने से होता था, तो वैज्ञानिकों ने क्या किया, एक जेनेटिकली मॉडिफाइड मच्छर को विकसित किया है, जी एम मच्छर को विकसित कर लिया, जो एक एस एम वन नामक एक छोटे प्रोटीन को व्यक्त करता है, जो मच्छर के आंत में मलेरिया परजीवी के प्रवेश को अवरुद्ध कर देता है। यानी एक ऐसा मच्छर उत्पन्न कर लिया गया है जिसमें एक विशेष प्रकार का प्रोटीन होगा। वो प्रोटीन क्या करेगा, वो मच्छर की आंत में रहेगा और उसके आंत में रहने पर जो भी मलेरिया का जो परजीवी प्लाज्मोडियम है, प्रोटोजोआ, वो उसके अंदर डेवलप ही नहीं हो पाएगा। इस वजह से क्या हो जाएगा कि उसका जो प्लाज्मोडियम की जो लाइफ साइकिल है वो बंद हो जाएगी, वो रुक जाएगी, वो अवरुद्ध हो जाएगी। और जब प्लाज्मोडियम की लाइफ साइकिल अवरुद्ध हो जाएगी तो मच्छर प्रतिरोधी मलेरिया जो है नहीं फैलेगा। और इस प्रकार के मच्छरों का उत्पादन जो है करके हम मलेरिया को रोक सकते हैं। ये जी एम ऑर्गेनिज्म के द्वारा ही संभव हो पा रहा है। अब इनको हम क्या करेंगे कि हम जो जी एम क्रॉप, जो जी एम हम मॉस्किटो बनाएंगे, ये तो कम संख्या में होंगे। अब हम इसको पूरे जितने भी मच्छर हैं हमारे समाज में, उन सब में कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे? तो हम इन जेनेटिकली मॉडिफाइड जो मॉस्किटो बनाए गए हैं इनको हम क्या करेंगे, वाइल्ड मलेरिया के साथ जो है वो संचरण कराएंगे, यानी कि उनके बीच में हम मैटिंग कराने का काम करेंगे। उससे क्या हो जाएगा कि जब वो मैटिंग कराएंगे तो वो प्रोटीन जो होगी दूसरे वाले बैक्टीरिया में भी इंसर्ट कर जाएगी। जैसे एक मान लो कोई नर एडीज एजिप्टाई मच्छर है, उसमें जो जिसे बांझ कीट तकनीक से रूप में जाना जाता है, एक जो है वो स्टेराइल जो है वो कीट तकनीक इसके वंश जीन को संरक्षित कर दिया जाएगा और यौन परिपक्व होने से पहले संतान की मृत्यु हो जाती है। यानी कि मेल इजिप्ट इजिप्टाई मच्छर को इस प्रकार से बनाया गया है जेनेटिकली मॉडिफाइड के द्वारा कि वो संतान की जो जैसे वो परिपक्व होने से पहले ही उस मच्छर की मृत्यु हो जाएगी, तो वो रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। इसको जो है वो स्टेराइल इंसेक्ट तकनीक का नाम दिया गया है, स्टेराइल इंसेक्ट तकनीक का नाम दिया गया है। इससे जो है देखा गया है कि ब्राजील के उपनगरों में इस स्टेराइल जी एम मेल इंसेक्ट की कमी आई है और पचानवे प्रतिशत जो है वो इजिप्टाई मच्छरों की आबादी में कमी आई है इस प्रकार की तकनीक का उपयोग करके।
साथ ही साथ जीन थेरेपी के माध्यम से मनुष्यों के आनुवांशिक संशोधन, दुर्लभ उपापचय संबंधी विकार से लेकर कैंसर तक की बीमारियों के लिए एक उपचार विकल्प बन रहा है। यानी कि जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा हम जीन थेरेपी के माध्यम से मनुष्य में जो भयंकर से भयंकर जेनेटिक रोग हैं, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हैं, यहाँ तक कैंसर जैसी बीमारियों के उपचार का विकल्प बड़े आराम से खुल रहा है। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के द्वारा जो युग्मन स्टेम सेल टेक्नोलॉजी है उसके द्वारा हम क्या कर रहे हैं, स्टेम सेल कोशिकाओं के द्वारा हम नए नए रोगों का उपचार कर रहे हैं। जैसे सिकल सेल एनीमिया वाले रोगी से bone marrow derivatives haematopoietic stem cell कोशिकाओं को डीएनए में सामान्य बीटा ग्लोबिन जीन को हम लोग इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। इन जीएम कोशिकाओं का परिचय एक मिलानदाता की आवश्यकता के लिए बीमारी का इलाज कर सकता है। यानी कि इस प्रकार से हम इसको जो डिजीज पर्सन लोग हैं जिसमें रोग है उसको हम लोग सिकल सेल एनीमिया हो गया, उसमें बोन मैरो रिप्लेसमेंट के माध्यम से भी हम क्या कर सकते हैं, हिमेटोपोइटिक स्टेम कोशिकाओं को लेकर के उसका निर्माण कर सकते हैं। तो लास्ट में हम लोग देखेंगे इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट में हम इसका यूज कैसे कर सकते हैं, पर्यावरण प्रबंधन में इसकी क्या भूमिका हो सकती है। तो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म का अन्य अनुप्रयोग पर्यावरणीय मुद्दों में है, जैसे बैक्टीरिया बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक का उत्पादन कर सकते हैं। ऐसे हम बैक्टीरिया, कुछ बैक्टीरिया ऐसे हैं जिनके द्वारा हम बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक का उत्पादन कर सकते हैं, यानी कि प्लास्टिक का निर्माण भी करेंगे और वो प्लास्टिक जो होंगे कैसे होंगे, बायोडिग्रेडेबल होंगे। उनको हम प्रयोगशाला में आसानी से बना सकते हैं और प्लास्टिक उद्योग के व्यापक पैमाने पर ग्रीन ग्रीनरी लाने में हम सक्षम हो सकते हैं। यानी कि हरियाली, यानी कि ऐसे प्लास्टिक का उपयोग करेंगे जो हमारे लिए क्या होगी, बायोडिग्रेडेबल होगी, यानी वो नष्ट हो सकती है। अभी जो आपके सिंथेटिक पॉलीमर हैं, जो जो आपके प्लास्टिक हैं, वो जीवन भर पड़े रहते हैं, कभी खराब नहीं होते हैं, यानी कि वो कभी भी नष्ट नहीं होते हैं। उन्नीस सौ नब्बे के दशक में ब्रिटिश कंपनी थी जेनिका, इसने बायोपोल या पीएचए पॉलीहाइड्रोक्सी एल्केनोएट नामक एक माइक्रोबियल रूप से बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक का निर्माण किया गया था। ये आपके यूपीएससी में पूछा गया है कि पीएचए इनमें से कौन सा बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक है, तो उसको बायोपोल भी कह देते हैं या पॉलीहाइड्रोक्सी एल्केनोएट कहा जाता है। पॉलीहाइड्रोक्सी एल्केनोएट जो है ये पहला जो है बना हुआ बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक था, पहला बना हुआ बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक था पॉलीहाइड्रोक्सी एल्कोनेट था।
प्लास्टिक को ग्लूकोज और विभिन्न प्रकार के कार्बनिक एसिड को एक फ्लेक्सिबल पॉलीमर में बदलने के लिए जी एम जीवाणु genetically modified bacteria Ralstonia eutropha के उपयोग से बनाया जाता है। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो आपके बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक किससे बनाया गया है, तो बैक्टीरिया का नाम रखिएगा राल्सोनिया यूट्रोपा नामक बैक्टीरिया से बनाया गया है, जो एक जी एम जीवाणु है। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म तेल और भारी धातुओं के उपापचय करने की बैक्टीरिया एनकोडेड क्षमता के साथ संपन्न है, जो बायो रिमीडिएशन में काम करती है। यानी कि बायो ऑयल जयपर का नाम सुना होगा आप लोगों ने, ऑयल जयपर, यानी कि ऐसा बैक्टीरिया हम जी एम ओ के द्वारा बनाएंगे जो क्या करेगा कि तेल और भारी धातुओं को नष्ट कर देगी, उसको डाइजेस्ट कर देगी। अगर हमारे मृदा में, हमारे समुद्र में अगर कोई तेल की लीकेज हो जा रही है तो बायो रिमीडिएशन का काम करती है, यानी कि वहां से क्या करेगी, उन तेल को, उन हैवी मेटल्स को नष्ट करने का काम कर देती है। अभी हाल ही में देखा गया है कि सोने सोने की खान से सोने निकालने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, बैक्टीरिया का यूज कर रहे हैं। तो कई तरीके से हम जी एम ऑर्गेनिज्म के द्वारा तेल और भारी धातुओं के मेटाबॉलिज्म के द्वारा हम बायो रिमीडिएशन में, बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक के निर्माण में, इन सब में इसका उपयोग हम लोग कर लेते हैं। ऐसे ही क्वेश्चन Prelims में पूछ लिए जाते हैं कि इनमें से बायो रिमीडिएशन में जी एम ओ का उपयोग कहाँ किया जाएगा। पहला रहेगा बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक के निर्माण में, दूसरा रहेगा बायो रिमीडिएशन में, तीसरा रहेगा ऑयल जयपर में। सामाजिक मुद्दे बाद में पढ़ लेंगे। अब हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन कर लेते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन जो है यहाँ पे बनते हैं जो इम्पोर्टेंट हैं। तो आइए हम लोग क्वेश्चंस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का हमारा, What was the first genetically modified crop to be sold in supermarket in the United States? United State में के सुपरमार्केट में सबसे ज्यादा पहला जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप कौन सा जिसको सोल्ड किया गया था? Flavr Savr tomato, Hercules corn, knock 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 out knock out corn, endless summer tomato. किसका उपयोग यहाँ पर सबसे पहले किया गया था सुपरमार्केट में यूनाइटेड स्टेट के? What was the first genetically modified crop to be sold in supermarket in United State? जल्दी से इसका आंसर दीजिए आप लोग, जल्दी से इसका आंसर दीजिए आप लोग।
What was the first genetically modified crop to be sold in supermarket in the United States? सबसे पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप कौन सा जिसको सुपर अमेरिका के सुपरमार्केट में सोल्ड किया गया था? तो ध्यान रखिएगा, पहला जो था यहाँ पर वो फ्लेवर सेवर टोमेटो था। फ्लेवर सेवर टोमेटो का उपयोग किया गया था, सबसे पहले सोल्ड किया गया था फ्लेवर सेवर टोमेटो, ध्यान रखिएगा। इसका आंसर क्या है? पहला फ्लेवर सेवर टोमेटो का उपयोग किया गया था। फ्लेवर सेवर टोमेटो का सबसे पहले यहाँ पर उपयोग किया गया था। अगला question, in what year were G M O seed first available commercially in the United State? America में किस साल जीएमओ क्रॉप जो है वो कॉमर्शियली अवेलेबल था? सबसे पहली बार जो है अमेरिका में वाणिज्यिक रूप से जीएमओ क्रॉप का उत्पादन शुरू हुआ था, वो साल कौन सा था? तो ध्यान रखिएगा, ये साल था आपका नाइनटीन एटी नाइन से। नाइनटीन एटी नाइन से जो है कॉमर्शियली इसका जो उत्पादन शुरू किया गया था यूनाइटेड स्टेट में। अगला question, what is the reason farmers cultivate G M O crops? किसान जो है वो कल्टीवेट जीएमओ क्रॉप को कल्टीवेट करने के पीछे उनका क्या कारण है? अधिकांश रूप से लोग जो है जीएमओ क्रॉप को कल्टीवेट क्यों करते हैं? अधिकांश रूप से लोग जीएमओ को कल्टीवेट कर क्यों करते हैं? इंक्रीज यील्ड्स, उत्पादन को बढ़ाने के लिए, डिक्रीज पेस्टिसाइड इनपुट कॉस्ट, कीटनाशक के कॉस्ट को कम करने के लिए, सेव मैनेजमेंट टाइम, प्रबंधन समय को सेव करने के लिए, या उपरोक्त में से सभी। तो फार्मर जीएमओ क्रॉप को उत्पादन करने के पीछे उनके तीनों रीजन होते हैं। वो उत्पादकता को, उत्पादन को बढ़ाने के लिए इसको यूज करते हैं, पेस्टिसाइड को कम यूज करने के लिए भी करते हैं, और मैनेजमेंट टाइम को कम करने के लिए भी इसका उत्पादन किया जाता है। यानी कि तीनों बातें यहाँ पर सही हैं। अगला, in how many countries are G M O crops now cultivated? वर्तमान में कितने देशों में जीएम क्रॉप कल्टीवेट किया जा रहा है? तो लगभग दो दर्जन, टू डोजन कंट्रीज में जो है इसका उपयोग किया जा रहा है। यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। पच्चीस देशों में जो है इसका उत्पादन हो रहा है। वर्तमान में जीएमओ क्रॉप का लगभग पच्चीस देशों में इसका उत्पादन हो रहा है, इसको आपको ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, in which country are the most G M O crop grown? किस देश में सबसे ज्यादा G M O crop G M O crop उगाया जाता है? किस देश में सबसे ज्यादा जीएमओ क्रॉप उगाया जाता है? तो इसका आंसर आपका है यूनाइटेड स्टेट। सबसे ज्यादा जीएमओ क्रॉप जो है वो यूनाइटेड स्टेट में उगाया जाता है। What percent of foods in U S supermarket are estimated to contain one ingredient that is derived from G M O crops? What percent of foods in U S supermarket? U S supermarket में एस्टिमेट जो किया गया है one ingredient that is derived from G M O crop से जो डिराइव्ड किए गए फूड हैं उनका परसेंटेज क्या है? तो ध्यान रखिएगा कि सुपरमार्केट में, यूएस के सुपरमार्केट में जो जीएमओ क्रॉप जो डिराइव्ड इंग्रेडिएंट का है उनका सत्तर परसेंट जो है वो यूटिलाइज हो रहा है, सेवेंटी परसेंट वहां पर यूटिलाइज हो रहा है जीएमओ क्रॉप के रूप में। What is the most popular G M crop cultivated in the United States? United State में सबसे ज्यादा जो है पॉपुलर जीएमओ क्रॉप कौन सा है? सबसे ज्यादा पॉपुलर जीएमओ क्रॉप वहां पे कौन सा है? तो ध्यान रखिएगा कि यूएस में सबसे ज्यादा जो है वो कॉर्न है, सबसे ज्यादा वहां पर मक्का उगाया जाता है। नंबर दो पे आपका वहां पे क्या है? सोयाबीन है। नंबर दो पे क्या है? सोयाबीन है। नंबर वन पे कॉर्न है, नंबर दो पे वहां पे सोयाबीन है। कॉर्न मतलब मेज, मक्का, इसको आपको ध्यान रखना है। What do biotechnology companies call the process of genetically manipulating plants by adding multiple genes for the same or different traits such as higher yield and herbicide tolerance? जैव प्रौद्योगिकी कंपनियां एक ही या अलग अलग लक्षणों जैसे कि अधिक उपज और हर्बिसाइड सहिष्णुता के लिए कई जीनों को जोड़कर आनुवांशिक रूप से हेरफेर करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं?
क्लास साढ़े नौ से स्टार्ट हुई है। तो इसमें ध्यान रखिए, ट्रेड स्टैकिंग कहा जाता है, ट्रेड स्टैकिंग, विशेषता स्टैकिंग कहा जाता है इसमें कि सबसे जो तकनीक है ट्रेड स्टैकिंग का यहाँ पर उपयोग किया जाता है। अधिक उपज, हर्बिसाइड सहिष्णुता के लिए कई जीनों को जोड़कर, जब कई प्रकार के जीनों को जोड़ करके एक नई वैरायटी बनाई जाती है तो उसको ट्रेड स्टैकिंग कहा जाता है। ध्यान रखिए, ट्रेड स्टैकिंग नाम दिया जाता है उसको, ट्रेड स्टैकिंग कहा जाता है। What flavour what flower lent a gene to rise the synthesize the production of beta carotene in golden rice. Golden rice में बीटा कैरोटीन को बढ़ाने के लिए इनमें से किस पौधे के जीन का उपयोग किया जाता है? इनमें से किस पौधे के जीन का उपयोग किया जाता है? मैंने बताया था अभी। What flower lent a gene to rice to synthesize the production of beta carotene in golden rice. Golden rice में बीटा कैरोटीन के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए किस फूल के जीन को इंसर्ट किया जाता है? तो ध्यान रखिएगा, डैफोडिल नामक फ्लावर होता है, डैफोडिल फ्लावर का को यूज करके इसका जीन निकाल करके गोल्डन राइस में इंसर्ट किया जाता है। फिर गोल्डन राइस में क्या होता है, बीटा कैरोटीन का प्रोडक्शन ज्यादा होता है, फिर ये लीवर में जाता है जहां पर विटामिन ए का निर्माण होता है। तो इसको आपको ध्यान में रखना होगा। What is the concern of anti G M O? अंग्रेजी में लिखना बेटा, इंग्लिश में लिखना है। जैसे आपको लिखना है हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस, तो आप ऐसे लिखोगे हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस, इस तरह से आप लिखोगे। जैसे लिखोगे अरेकिस हाइपोजिया, तो आप अरेकिस हाइपोजिया अंग्रेजी में लिखोगे, है ना। अंग्रेजी में लिखना, हिंदी में नहीं लिखना, हिंदी में भी गड़बड़ हो जाएगा। What is the concern of anti G M O activist in Europe and United State? Europe और संयुक्त राज्य अमेरिका में जी एम ओ विरोधी कार्यकर्ताओं की चिंता क्या है? आनुवांशिक हेरफेर के दीर्घकालिक प्रभाव हो जाएंगे। जी एम ओ भोजन के सेवन के फलस्वरूप मनुष्यों में आनुवांशिक हेरफेर हो जाएगा। कम संख्या में जीव उत्पादकों द्वारा खाद्य आपूर्ति पर नियंत्रण बढ़ जाएगा। उपरोक्त से सही। तो ये तीनों चिंताएं हैं अमेरिका में और यूरोप में कि अगर ज़्यादा जी एम ओ का यूज हुआ तो उसमें क्या क्या चिंताएं उत्पन्न हो सकती हैं। तो अनुवांशिक हेरफेर के दीर्घकालिक प्रभाव हो सकते हैं। जी एम ओ भोजन के सेवन के परिणाम स्वरूप मनुष्यों में अनुवांशिक हेरफेर हो सकता है। कम संख्या में जीव उत्पादकों द्वारा खाद्य आपूर्ति पर नियंत्रण, उपरोक्त में से सभी, तो सभी चीजों पे चिंताएं व्यक्त की जा रही हैं, इसको ध्यान रखिएगा। तो आज के लिए इतना ही, हम लोग आज के लिए इतना ही। कल हम लोग फिर मिलेंगे साढ़े नौ बजे और उसमें हम लोग स्टेम सेल वगैरह पे बात करेंगे, और तो उस क्लास बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसका पी डी एफ मैं आप लोगों को भेज दूंगा अभी, जो लोग क्लास में हैं उन वो लोग ले लेंगे। और मेरा code S S zero one याद रखिएगा, टेलीग्राम लिंक पे जुड़ जाइएगा जो लोग नए जुड़े होंगे क्लास में आज। तो आज के लिए बहुत धन्यवाद आप लोगों को जुड़ने के लिए क्लास में। कल हम लोग फिर मिलते हैं नौ बजे, साढ़े साढ़े नौ बजे। मेरी क्लास दो बजे ऐप पर होती है और छः बजे, तो उस पर भी आप आ सकते हैं। उसका मेरा जो है ऐप पे जा कर के आप वहाँ से मुझे सर्च कर सकते हैं Sudeep Shrivastava के नाम से, तो वहाँ से मेरी क्लास आप प्रॉपरली देख सकते हैं। तो आज के लिए नमस्कार, धन्यवाद। कल हम लोग फिर मिलते हैं साढ़े नौ बजे। Thank you.